बेकार हो जाला, बेकार हो जाला। हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। कैसे आप सभी? उम्मीद करते हैं मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज जैसे पहलू के साथ यहाँ पर फिर आपके साथ यहाँ जुड़ने वाले हैं वो अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण है। और विशेषतः बिंदु की जब बात की जाए तो आज के बिंदु में जैसे एक पहलू के बारे में हम चर्चा करेंगे वो अपने आप में काफ़ी जीवंत है, क्योंकि आप भी जानते हैं राज्य स्पेशल परीक्षाओं के ऊपर आधारित करते हुए यह विशेष सेशन आपको देखने मिलता है। लेकिन आज के सेशन की जब बात की जाए तो आज की संकल्पना काफ़ी महत्वपूर्ण है और आज के विषय बिंदु की जब बात की जाए तो आज के विषय बिंदु का आधार भी अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि विषय की जब बात की जाए तो विषय के बारे में आप भी जानते हैं कि आज हम कुछ एक महत्वपूर्ण संकल्पनाओं को आप सबके साथ साझा करेंगे। तो जल्दी से जल्दी आप लोग क्या करें, इस सेशन में अपने आप को जोड़ लें ताकि रोज की तरीके से चलने वाला यह अनवरत सेशन यहाँ से कंटिन्यू किया जा सके। इसे बिंदु के साथ की वाग्देवी की कृपा सदैव आपके ऊपर बरकरार है। सरस्वती महाभागे विद्या कमल लोचने विद्या रूपे विशालाक्षी विद्या देही नमोस्तुते। माँ वाग्देवी का सानिध्य इस तरीके से प्राप्त हो ताकि नित्य नई ऊंचाइयों को आप लोग अचीव करते जाएं। इसे विषय वस्तु के साथ आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। मूलतः अगर आज संदर्भों की बात करें तो सबसे पहला महत्वपूर्ण बिंदु आता है कि उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से कौन से शहर में अपना पहला पशु सौदा गृह स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। अगर इस प्रश्न की बात करें तो यह लखनऊ में, गाजियाबाद में, काशी में या फिर आपके बनारस में। और ध्यान रखिएगा आप सदैव, क्योंकि आप भी जानते हैं उस संकल्पना को कि डर मुझे भी लगा था फासला देख करके, डर मुझे भी लगा था फासला देख करके, लेकिन मैं आगे बढ़ता चला गया रास्ता देख करके। डर मुझे भी लगा था फासला को देख करके, लेकिन मैं आगे बढ़ता चला गया रास्ते को देख करके। खुद ब खुद आते चली गई नजदीक मेरी मंजिल, मेरा हौसला देख करके। तो आपके हौसले में इस तरीके से एक आधार होना चाहिए, उस माझी में इनकी संकल्पना होनी चाहिए जो बार बार कहता है कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। आज पशु के सौदाह की जब बात की जाए तो आप भी जानते हैं, हमारे यहाँ पर आप भी जानते हैं कि कई बार जब हम जानवरों की डेथ हो जाती है तो जानवरों को देखा होगा, सीधे शब्दों में अगर कहा जाए तो जैसे पालतू पालतू जानवर और पालतू जानवर के अलावा कई बार आप कह सकते हो जैसे आवारा जानवर। तो आवारा जानवर की जब बात की जाए तो इन दोनों का नाम देखने को मिल जाता है। तो सीधे शब्दों में आप कह सकते हो कि जब इनकी डेथ हो जाती है तो डेथ होने के बाद ये कहीं इधर उधर बिखरे पड़े रहते हैं और ये समाज में पूरी तरीके से गंदगी फैलाते हैं। तो अभी हमारे यहाँ पर जब बात की जाए तो आपने सुना होगा एल डी ए के बारे में, खास करके अगर देखा जाए तो लखनऊ डेवलपमेंट अथॉरिटी के अंतर्गत, खास करके जब हम बात करते हैं किसको लेकर के, लखनऊ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन अर्थात लखनऊ नगर निगम के द्वारा यह निर्णय लिया गया कि साफ सफाई को कैसे व्यवस्थित किया जाए, तो उसी परिप्रेक्ष्य में लखनऊ में यह आपका स्थापित किया जा रहा है।
लखनऊ की जब बात की जाए तो लखनऊ में ये अपने प्रदेश का पहला पशु शवदाह गृह आपका स्थापित किया जा रहा है, ठीक है। तो पशु शवदाह गृह का नाम ध्यान रखिएगा, क्योंकि आप भी जानते हैं, बताया जाता है, जो रिपोर्ट बताती है वो ये बताती है कि लखनऊ में करीब करीब 9000 से ज़्यादा क्या है आपके पालतू पशु हैं। और यही पर अगर देखा जाए तो लखनऊ में आवारा की जब बात की जाए तो आप भी जानते हैं कि आवारा पशुओं की संख्या करीब करीब 20,000 होती है। इवन आप कह सकते हो कि 20,000 तो ये पशु हैं, ठीक है, ये पशु हैं, लेकिन पशु के अलावा अगर देखा जाए तो खासा अगर देखा जाए तो करीब करीब 80,000 कुत्ता लोग होते हैं। आपने सदैव देखा होगा अलग अलग पर्यायों में बोला जाता है तुम कुत्ते हो, तो कुत्ते की संख्या कितनी हो गई है लखनऊ में, बहुत ज़्यादा हो गई है। कितनी हो चुकी है? 80,000 संख्या हो चुकी है। 80,000 कुकुर लोग क्या करते हैं आपके पूरे लखनऊ में गली गली घूमते रहते हैं। आवारा कुत्ता लोगों की बात की जाए तो नहीं, आवारा कुत्ते के निपटान के लिए यहाँ पे क्या किया गया है, एक आपका <laughs> लखनऊ में क्या किया गया, विशेषतः पशु शवदाह गृह आपका स्थापित किया गया है, जहाँ पे लोग अगर खत्म हो जाएंगे, टाइम टाइम बाय बाय फिर हो जाएंगे, तो उस दशा में इनकी अंतिम क्रिया को कर दिया जाए। खासा अगर देखा जाए तो पशु शवदाह के बारे में एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, अगर देखा जाए तो ये आवारा कुत्तों के लिए है, लेकिन एक नाम और ध्यान रखिएगा, अभी आपने सुना भी होगा किसको लेकर के, जब हम बात करते हैं पशुओं के लिए ही, खास करके विद्युत शवदाह, तो जो लोग बनारस की तरफ जा रहे थे, विद्युत शवदाह की जब बात की जाए तो विद्युत शवदाह का नाम ध्यान रखिएगा, क्योंकि विद्युत शवदाह जो है वो कहाँ स्थित है, वो संयोग से आपके बनारस में स्थित है। बनारस की जब बात की जाए तो बनारस में विद्युत शवदाह केंद्र आपको मिलता है। तो दोनों चीज़ों को ध्यान रखिएगा, पशुओं के लिए एक हमारा पशुओं के लिए लखनऊ में हो जाता है, और खास करके विद्युत शवदाह जो होता है वो आपके बनारस में प्रमुख रूप से हो जाता है। वैसे हमारे यहाँ पर देखा जाए तो आपने देखा होगा यह कुत्ता लोगों के लिए क्या किया गया था, एक तो कुकुर पार्क बना दिया गया था, ठीक है। कुकुर पार्क की जब बात की जाए तो ये कहाँ बनाया गया था, तो ये भी आपके लखनऊ में बनाया गया था। जैसे मनुष्यों के लिए आपने सुना होगा लखनऊ में अंबेडकर पार्क है, राम मनोहर लोहिया पार्क है, या फिर आप कह सकते हो क्या बोलते हैं कान्हा गार्डन के बारे में। तो इस परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए तो यहाँ पर हमारे यहाँ पर जो कुकुर लोग होते हैं उनके लिए कुकुर पार्क बनाया गया है, ये भी आपके लखनऊ के अंतर्गत ही देख मिलता है। तो खासा ध्यान रखिएगा, यूपी का पहला कुत्ता कुत्ता पार्क कहाँ पे, लखनऊ में देख मिलता है। तो इस कुत्ते के मर जाने की दशा में ध्यान रखिएगा, पहला कुत्ता शवदाह गृह ये भी आपके लखनऊ में हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे की बात करें तो एक नाम आता है कि 2022 का जो एशियाई गेम चल रहा है, उस एशियाई गेमों की जब बात की जाए तो पारुल चौधरी ने क्या किया, महिलाओं के 5000 मीटर स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता। अगर इनकी बात की जाए तो यह यूपी के किस शहर से संबंधित हो जाती हैं, पारुल चौधरी। अब सबसे महत्वपूर्ण बात तो ये ध्यान रखिएगा, पारुल चौधरी की जब बात की जाए तो इनका संबंध कहाँ से है, तो पहली बात तो अगर देखा जाए तो पारुल चौधरी ने दो पदक प्राप्त किए हैं।
दो पदक प्राप्त किए। आप कहेंगे दो पदक कहाँ, हमने एक सुना था। अरे भाई इन्होंने दो पदक प्राप्त किया था, जो खास करके आपका एशियाई गेम चल रहा है, एशियाई गेम्स खासा कहाँ पे आयोजित हो रहा है, तो ये आपके होंगजो में आयोजित किया जा रहा है। होंगजो की जब बात की जाए तो वहाँ पे आयोजित किया जा रहा है। हालांकि 2022 के नाम से पिछले साल आयोजित होना था, लेकिन कोविड के कारण इसे 2023 में किया गया। तो इन्होंने दो कैटेगरी में पुरस्कार जीता। एक महिला कैटेगरी की जब बात की जाए तो महिला कैटेगरी 3000 मीटर की एक दौड़ हुई थी और इस 3000 मीटर दौड़ में इन्होंने क्या किया था, रजत पदक जीता था। ठीक है, यहाँ पर इन्होंने क्या किया था, रजत पदक जीता था। और इसी दौड़ की ही जब बात की जाए तो यही महिलाओं कैटेगरी में इन्होंने 5000 मीटर दौड़ में क्या किया था, अपना गोल्ड मेडल जीता था। तो स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली खास करके महिला खिलाड़ी की जब बात की जाए तो इनका नाम ध्यान रखिएगा किसके परिप्रेक्ष्य में, जब हम पारुल चौधरी की बात करें तो पारुल चौधरी ने दो आपके मेडल यहाँ पे जीते, खासा एक तो 3000 के दौड़ में और दूसरा आपके 5000 के दौड़ में। तो इस तरीके से इनका संबंध कहाँ से है, तो खासा ध्यान रखिएगा यह मेरठ की रहने वाली है। कहाँ से, मेरठ की जब बात की जाए तो पारुल चौधरी का संदर्भ ध्यान रखिएगा, ये मेरठ से संबंधित है। और इस परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो इनके बारे में हमने बताया भी था कि इनके संदर्भ की बात की जाए तो ये कहाँ से संबंधित है, मेरठ से संबंधित देखने को मिल जाती है। ठीक है, मेरठ की जब बात की जाए तो वहां से इनका संबंध होता है। कहा जा रहा है कि अन्नू रानी, अगर इनकी बात की जाए तो एशियाई गेम प्रतियोगिता 2022 में महिलाओं के भाला फेंक प्रतियोगिता में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता। अगर इनकी बात की जाए तो ये कहाँ से संबंधित हैं, अन्नू रानी। अन्नू रानी की जब बात की जाए तो इनका संबंध हमारी यूपी से देखने को मिलता है। खासा ध्यान रखिएगा ये कहाँ की रहने वाली हैं, अन्नू रानी आपके उत्तर प्रदेश से संबंधित है। अब आप कहेंगे उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में क्या, तो ध्यान रखिएगा हमारे यहाँ पे आपने सुना होगा जुबलियन के बारे में, भाला फेंक के बारे में। हालांकि भाला फेंक की जब बात की जाए तो एक व्यक्ति है जिसको हम गोल्डन बॉय के रूप में जानते हैं, जेकर नाम होता है नीरज चोपड़ा। लेकिन नीरज चोपड़ा की जब बात की जाए तो नीरज चोपड़ा क्या है, गोल्डन बॉय है। तो गोल्डन बॉय के रूप में क्या हुआ, इन्हें आप कह सकते हो कि इनको स्वर्ण पदक प्राप्त हुआ। तो नीरज चोपड़ा की जब बात की जाए तो कुल आप भी जानते हैं अट्ठासी दशमलव आठ आठ मीटर तक इन्होंने क्या किया था, अपना भाला फेंका था। इनके लिए तो एक बात कही जाती है कि द्वंद्व कहाँ तक पाला जाए, युद्ध कहाँ तक टाला जाए, तू तो है राणा का वंशज, फेंक जहाँ तक भाला जाए। तो आप कह सकते हो कि यहाँ पर क्या नाम हो जाता है, यहाँ पर नीरज चोपड़ा गोल्ड मेडल जीतने वाले होते हैं। खासा अगर देखा जाए तो यहाँ पे आप कह सकते हो अन्नू रानी का संबंध। अब अन्नू रानी की जब बात की जाए तो ये क्या होती है, इनकी जब बात की जाए तो ये हमारे यूपी के रहने वाली हैं। और यूपी के संदर्भ में अगर देखा जाए तो इन्होंने जो भाला फेंका है वो उनहत्तर दशमलव बानवे मीटर फेंका है। उनहत्तर दशमलव बानवे मीटर तक इन्होंने क्या किया, एशियाई गेम में अपना भाला फेंका। और इस परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो ये उत्तर प्रदेश की रहने वाली हैं। और एशियाई गेम्स की जब बात की जाए तो उसमें कह सकते हो कि स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली ये पहली महिला हो जाती है। ठीक है, क्योंकि पुरुषों ने तो भाला फेंक प्रतियोगिता में कई सारी जीते, लेकिन पहली बार महिला ने अगर भाला फेंक करके जीता तो वह आपके अन्नू रानी संबंधित होती हैं। कहाँ से संबंधित है, तो ये हमारे भारत में खास करके मेरठ उत्तर प्रदेश से रहने वाली है। हालांकि इनकी बात की जाए तो मुख्य रूप से आप कह सकते हो कि इनका जो संबंध है वो मेरठ कम मुजफ्फरनगर से संबंधित है। और इनके पिताजी जो हैं वो मेरठ में होते हैं।
मेरठ में इनके पिता की जब बात की जाए तो ये ट्रैफिक पुलिस के बारे में आपने देखा ना, तो ट्रैफिक पुलिस के रूप में इनके पिताजी यहाँ पर कार्यरत होते हैं। तो अन्नू रानी का संबंध ध्यान रखिएगा, ये यूपी के मेरठ से संबंधित हो जाती हैं। क्लियर। कहा जा रहा है कि हमारे यूपी के ही परिप्रेक्ष्य में उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा अक्टूबर 2023 में किस एक महीने, किस एक लोकेशन में अभी हर घर सोलर अभियान की शुरुआत करी गई। ठीक है, हर घर सोलर अभियान की जब बात की जाए तो उसका शुरुआत किया गया, ये बेसिक आपको देख मिलता है। हर घर सोलर अभियान। सबसे पहली बात तो ये ध्यान रखिएगा, सोलर की जब बात की जाए तो सोलर के लिए आप भी जानते हैं आईएसए इंटरनेशनल सोलर अलायंस मुख्यालय कहाँ पे है, तो मुख्यालय आपके गुरुग्राम में पड़ता है। ये इंटरनेशनल सोलर अलायंस है। इसी तरीके से अगर देखा जाए तो आपने सुना होगा एक योजना के बारे में जिसको हम नाम देते हैं कुसुम योजना। कुसुम योजना का संबंध क्या है, तो कुसुम योजना हमारे यहाँ पर कह सकते हो कि सौर सिंचाई पंप को लेकर के वितरित की गई थी और इसका पर्याय था किसानों के लिए। तो किसानों को सब्सिडी पे सौर पंप दिए जाने थे। खासा अगर देखा जाए तो मान लेते हैं कि सौ रुपया अगर इसमें खर्च है तो इस सौ रुपये में जो आंकड़ा रखा गया था वो ये रखा गया था कि तीस रुपया क्या होगा, केंद्र सरकार तय करेगी। ठीक है, तीस रुपये के अलावा अगर देखा जाए तो तीस रुपया क्या होगा, आपके राज्य सरकार खर्च करेगी और राज्य के बाद फिर यहाँ पे क्या होगा, चालीस रुपया किसान के द्वारा खर्च होगा। लेकिन यहाँ पे भी बात कही गई कि दस रुपया किसान क्या करे, स्वयं खर्च कर ले और यहाँ पे तीस रुपया क्या करे, वह बैंक से लोन ले ले। तो यहाँ पर पूरी सुविधा की जब बात की जाए तो आप कह सकते हो कि इस परिप्रेक्ष्य में खास करके कुल मिला के कह सकते हो कि किसानों को चालीस परसेंट पैसा देना था। ये तो कुसुम योजना चालू थी किसानों के लिए। अब हमारे यहाँ पर आपने सुना होगा चूंकि राज्य सरकार के माध्यम से अगर बात की जाए तो राज्य सरकार ने क्या बोला कि हम क्या करेंगे, अपने विशेष शहरों को सोलर सिटी के रूप में डेवलप करेंगे। सोलर सिटी का मतलब क्या कि जो मुख्य आपकी ज़रूरत की लाइटें होती हैं अगर उनकी बात की जाए तो उनको हम सौर ऊर्जा के माध्यम से पूरा करेंगे, क्योंकि आजकल डीजल पेट्रोल महंगा भी हो रहा है, दिन ब दिन खत्म होता चला रहा है। तो सौर ऊर्जा तो हमारे यहाँ पर रोजा होता है, बिनैया बिनई सूर्य भगवान आ जाते हैं ही, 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 और सांझ तक बने रहते हैं, जाते नहीं कहीं पर। तो अगर यहाँ पे देखा जाए तो इनका संदर्भ ध्यान रखिएगा सोलर सिटी के परिप्रेक्ष्य में। अब सोलर सिटी की जब बात की जाए तो सोलर सिटी हमारे यहाँ पर डेवलप किया जा रहा है। खास करके आप कह सकते हो कि हमारी यूपी ने क्या किया है, कुल अट्ठारह शहरों को इसके अंदर चूज किया है। और अट्ठारह शहर में भी अगर देखा जाए तो पहला शहर कौन सा था, अयोध्या की जब बात की जाए तो अयोध्या इसमें पहले शहर के रूप में आपका चूज किया गया था। अयोध्या इसमें पहले रूप में आपका चूज किया गया था। तो अभी सरकार के माध्यम से बोला गया कि ये सोलर सिटी के रूप में हमें इनको आगे डेवलप करना है, तो उसके लिए क्या किया गया, दो अक्टूबर से इस पहलू को चालू किया गया। दो अक्टूबर अर्थात महात्मा गांधी जी के जन्म दिवस। तो इससे लेकर के हमने क्या कहा कि अगले एक महीने तक क्या होगा, जितने भी शहर की आपकी छतें हैं और उनकी जो दैनिक जरूरत है उनको सौर ऊर्जा से पूरा किया जाए। तो इसके लिए हमने दो शहर को चूज किया, खास करके आपके लखनऊ और बनारस को। तो यूपी की राजधानी लखनऊ और साथ ही साथ बनारस की जब बात की जाए तो इसको सोलर ऊर्जा सिटी के रूप में क्या किया गया, डेवलप करने की बात की गई है। एक्चुअली ध्यान रखिएगा, हमारे राज्य सरकार की बात की जाए तो इन्होंने एक सौर नीति जारी की थी 2022 में। सौर नीति 2022 की जब बात की जाए तो उन्होंने ये बताया था कि आने वाले दिनों में हमें क्या करना है, 6000 मेगावाट बिजली का उत्पादन किससे उत्पादित करना है, तो यह सौर ऊर्जा से उत्पादित करना है। ठीक है, तो जो छतों की ऊर्जा होती है, खास करके सौर ऊर्जा, तो छतों के माध्यम से 6000 मेगावाट उत्पादन किससे होगा, आपके छतों पे लगने वाले पैनल के माध्यम से किया जाएगा। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। कहा जाता है कि निम्नलिखित में से किस एक राज्य सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री निर्माण श्रमिक पेंशन योजना की शुरुआत करी गई है। हमारे यहाँ पर अगर बात की जाए तो एक पहलू हमारे यहाँ पर चालू किया गया मुख्यमंत्री निर्माण श्रमिक योजना। और सबसे पहली बात, अगर इस सेशन में बने हैं, इस सेशन को संकल्पना के रूप में आपने त्यागा है, जोड़ा है या फिर कुछ भी किया है, तो संदर्भों को लेकर के आप इस सेशन में बने और इस सेशन को अपने दोस्तों मित्रों के पास खास करके लाइक और साझा भी करें, क्योंकि आप भी जानते हैं कि मैदान में एक बार फिर से उतरूंगा, मैदान में एक बार फिर से हारा हूं मैं, मैदान में एक बार फिर से हारा हूं मैं, इस बार किस्मत के भरोसे नहीं, इस बार किस्मत के भरोसे नहीं बल्कि मेहनत के भरोसे उतरूंगा। खासा इस पहलू को ध्यान रखिएगा। किस संदर्भ में, जब आप संकल्पनाओं को साकार करने की बात करते हैं। हारना जीतना आपके संदर्भ को लेकर के सदैव तत्पर में रहता है, लेकिन ध्यान रखिएगा कि इस मैदान में अगर एक बार आप हार गए हैं किसी कारणवश, तो इसका मतलब आप प्लेयर खत्म नहीं हुए हैं। आप प्लेयर के रूप में अपने उत्साह को उसी तरीके से बरकरार रखिए, लेकिन उस किस्मत की जो लकीर होती है उसे वहीं त्याग दीजिए, क्योंकि आपके अपने कर्म में खासा विश्वास होना चाहिए। यहाँ पर हम किसकी बात करें, आपके राज्य सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री श्रमिक योजना चालू की गई। इसका संबंध क्या होता है, तो खासा ध्यान रखिएगा, यह चालू किया गया था आपके छत्तीसगढ़ राज्य के द्वारा। छत्तीसगढ़ राज्य की जब बात की जाए तो आपने सुना होगा, छत्तीसगढ़ राज्य की बात की जाए तो आपने भूपेश पटेल का नाम सुना होगा। खासा अगर देखा जाए तो यहाँ पे ये बात की गई कि जितने भी हमारे श्रमिक होते हैं भवन में, भवन निर्माण के परिप्रेक्ष्य में, भवन के अलावा या कहीं पर भी कोई निर्माण कार्य होता है तो उससे संबंधित जो रजिस्टर्ड कर्मचारी हैं, कौन से कर्मचारी, जो पंजीकृत कर्मचारी हैं, उनको क्या करेगी राज्य सरकार, यहाँ पर उनके जब 60 वर्ष पूरे हो जाएंगे, 60 वर्ष पूरे हो जाएंगे तो 60 वर्ष पूरे होने की दशा में क्या किया जाएगा, उनको खासा ध्यान रखिएगा 1500 रुपये पेंशन दिए जाएंगे। कितने, 1500 रुपये महीने का पेंशन दिया जाएगा। ठीक है, ताकि उनमें क्या हो, आर्थिक स्वावलंबन मजबूत किया जा सके। तो खासा ध्यान रखिएगा, अगर हम बात करें तो भवन निर्माण या फिर और कहीं निर्माण कार्य से संबंधित जो आपके पंजीकृत श्रमिक होंगे, कहां पर, आपके छत्तीसगढ़ में, तो 60 साल के ऊपर ऐसे लोगों को क्या किया जाएगा, यहाँ पे उनको आर्थिक रूप से मजबूत किया जाए तो 1500 रुपये पेंशन देने की बात की गई है। और इसका जो संदर्भ होगा वो क्या होगा, वो होगा डीबीटी के माध्यम से। ऐसा नहीं होगा कि प्रधान जी पैसा ला के देंगे, या आपके खाते में आएगा, खास करके डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के माध्यम से। तो डायरेक्ट, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर की जब बात की जाए तो उसके माध्यम से क्या होगा, आपको ई पैसा दिया जाएगा। क्लियर। आगे की जब बात की जाए तो एक नाम आता है कि राज्य के परिप्रेक्ष्य में एक संकल्पना है किस एक शहर में नेशनल स्मार्ट सिटीज कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन किया गया, जिसमें सर्वश्रेष्ठ स्मार्ट सिटी का पुरस्कार प्राप्त हुआ। इंदौर को, सूरत को, लखनऊ को या फिर आपके आगरा को।
किस एक लोकेशन को हम यहाँ पर किस नाम से जानते हैं, स्मार्ट सिटी अवार्ड के रूप में। अभी स्मार्ट सिटी अवार्ड की जब बात की जाए तो नेशनल स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव आयोजित किया गया था, जहां पे आप भी जानते हैं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की जब बात की जाए तो द्रौपदी मुर्मू यहां पर गई थी। खासा आप भी जानते हैं लगातार कह सकते हो कि पांचवी बार, पांचवी बार की जब बात की जाए तो पांचवी बार इसमें क्या हो जाता है, इंदौर आपका टॉप लेवल पे आता है। इंदौर के बाद आपको बताया भी था कि सूरत दूसरे नंबर पे है और सूरत के बाद अगर देखा जाए हो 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 क्या नाम होता है, इंदौर। इंदौर के अलावा सूरत और सूरत के बाद आपका आगरा। तो यूपी का आगरा जो है वह इस सूची में तीसरे नंबर पे आता है। ठीक है, आगरा जो है वह इस सूची में क्या होता है, तीसरे राज्य पे आता है शहर के रूप में। ठीक है, अगर हम शहर की बात करें, शहर के बाद अगर हम राज्य की बात करें तो राज्य की कैटेगरी में, राज्य की कैटेगरी में आपने मध्य प्रदेश का नाम सुना होगा, मध्य प्रदेश पहले नंबर पे था, फिर आपका तमिलनाडु था और तमिलनाडु के बाद आपका यूपी का नाम आता है। तो राज्य की कैटेगरी में क्या हो जाता है, मध्य प्रदेश पहले नंबर पे, तमिलनाडु दूसरे नंबर पे और आपका यूपी तीसरे नंबर पे हो जाता है। खासा अगर यहीं पर देखा जाए तो एक नाम और ध्यान रखिएगा। अब अगर यहीं पे बात की जाती है तो आपने नॉर्थ जोन के रूप में सुना था। नॉर्थ जोन की जब बात की जाए तो नॉर्थ जोन के रूप में बनारस को क्या किया गया था, बनारस को स्वच्छ गंगा शहर के रूप में चूज किया गया था। तो बनारस की जब बात की जाए तो बनारस को हमने क्या किया था, स्वच्छ गंगा शहर के रूप में चूज किया था। अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पर किसको यह स्थान मिला है, तो खासा मध्य प्रदेश का इंदौर जो है उसने टॉप किया है। यहाँ पे क्या पूछा है, सर्वश्रेष्ठ अवार्ड दिया गया। तो सर्वश्रेष्ठ अवार्ड की जब बात की जाए तो यह इंदौर को दिया गया है। खासा अगर देखा जाए तो इस परिपेक्ष्य के एक संदर्भ को ध्यान रखिएगा, ये हमारे यहाँ पर किसके माध्यम से आयोजित किया जाता है, तो ये अवार्ड जो अनाउंस किया जाता है वो शहरी विकास मंत्रालय के माध्यम से। शहरी विकास मंत्रालय की जब बात की जाए तो इनके माध्यम से अनाउंस किया जाता है, जहां पे आज आप जानते हैं कि बाबू हरदीप सिंह पुरी, क्या नाम होता है, हरदीप सिंह पुरी की जब बात की जाए तो ये क्या हो जाते हैं, शहरी विकास मंत्रालय के मंत्री के रूप में जाने जाते हैं। ठीक है, तो ये नाम खासा ध्यान रखिएगा। स्मार्ट इंडिया सिटी अवार्ड अर्थात इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड की जब बात की जाए तो ये आपका चौथे संस्करण में इसको सम्मानित किया गया। ठीक है, यहाँ पर हम किसकी बात करें, अपने प्रदेश को आधारित करते हुए। ये सम्मेलन का आयोजित हुआ था, तो सम्मेलन का भी नाम ध्यान रखिएगा, ये सम्मेलन आपके इंदौर में ही मध्य प्रदेश में आयोजित किया गया था। ठीक है, आगे की बात की जाए तो एक नाम ध्यान रखिएगा किसके रूप में, जब हम बात करते हैं कि 2022 का जो एशियन खेल है उसमें 70.36 मीटर के सर्वश्रेष्ठ थ्रो के साथ किरण बलियान की जब बात की जाए तो उन्होंने कांस्य पदक जीता। भारत के एशियाई खेलों में महिलाओं के 60 फुट स्पर्धा में इन्होंने आखिरी बार जो पदक जीता उसके कितने साल के बाद यह आपको देखने मिलता है। हमारे यहाँ पर अगर हम बात करते हैं एक बिंदु को लेकर के और इसका नाम किससे संबंधित होता है, यहाँ पर एक नाम होता है और इस बिंदु की बात की जाए तो उसे कहते हैं किरण बलियान। किरण बलियान की जब बात की जाए तो किरण बलियान ने क्या किया है, यहाँ पर आप कह सकते हो कि कांस्य पदक जीता है। कांस्य पदक जीता है 70.36 मीटर, जो आप भी जानते हैं एक गोला होता है, गोले की जब बात की जाए तो इसे कन्हवा पे रख करके और इसे घुमा करके फेंका जाता है। तो इसी प्रतियोगिता में इन्होंने क्या किया, अपना कांस्य पदक जीता। किरण बलियान, किरण बलियान की जब बात की जाए तो आप कह सकते हो कि इन्होंने ये जो गेम जीता है ये अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि आप कह सकते हो कि बहत्तर सालों से हम इंतजार में थे। कहाँ पे बहत्तर साल की जब बात की जाए तो बहत्तर साल से संबंधित आप कह सकते हो। किरण बलियान की जब बात की जाए तो करीब करीब चौबीस वर्षीय युवती होती है और खासा अगर देखा जाए तो इनका संबंध हमारे यहाँ पर क्या होता है, मेरठ से देखने को मिल जाता है। तो मेरठ की जब बात की जाए तो मेरठ से इनका संबंध आपको देखने मिलता है। खासा इन्होंने क्या किया, सत्रह दशमलव तीन छह मीटर का गोला फेंका और गोला फेंक करके कह सकते हो इन्होंने कांस्य पदक जीता। हालांकि इससे पहले अगर देखा जाए तो चूंकि बहत्तर साल के बाद हमने जीता है तो पहले कब जीता था, तो उन्नीस सौ इक्यावन में जीता था। कहां पर, अपने प्रदेश में नई दिल्ली में। नई दिल्ली की जब बात की जाए तो नई दिल्ली में हमने उन्नीस सौ इक्यावन में जीता था। और खास करके अगर देखा जाए तो एक व्यक्ति थे जिनका नाम था बराबरा, बराबरा क्या बोलते हैं, बरबरा बेस्टर के रूप में। बार बार बेस्टर की जब बात की जाए तो इनके माध्यम से क्या किया गया था, यहां पर हमने जीता है। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। हमारे यहां से संबंधित होती हैं, कहां से, आपके यूपी से संबंधित होती हैं। क्लियर। आगे की बात की जाए तो एक नाम होता है कि हाल ही में समाचारों में पेट 46 नाम की संकल्पना हमें देखने मिली और इसकी जब बात की जाए तो इसका नाम प्रमुख रूप से देखने को मिलता है। अब देखिए इन सारी चीज़ों को बड़े आसानी से वह व्यक्ति जवाब कर पाएगा, क्योंकि जो व्यक्ति क्या करता है सुबह ही सुबह ही आठ बजे आ जाता है। कहाँ पे, बिना भी नहीं अगर कोई आठ बजे जुड़ा है करंट अफेयर की क्लास में तो इन सारे मुद्दों को हमने विस्तारित स्वरूप में चर्चा किया है। लेकिन आठ बजे के अलावा आपके सामने हमने सोचा भाई नौ बजे वाले लड़के कौन सा हमारा अपराध किए हैं, ऐसा तो है नहीं कि हमारा खेत जोत लिए हैं, तो इनके लिए भी क्या करते हैं, ये जो यूपी जी के वाली क्लास है उसमें हम इन बिंदुओं को एक बार चर्चा कर देते हैं। तो आज चूंकि संडे था तो हमने कहा एक रिविजन भी हो जाएगा और हम इन सारी चीज़ों को जान भी लेंगे। ठीक है, बहरहाल अगर आप इस सेशन में जुड़े हैं तो इस सेशन को लाइक और साझा भी करेंगे अपने उन दोस्तों मित्रों के पास जो अभी भी यहाँ पर नहीं उपस्थित हैं। क्लियर। यहाँ पर हम किसकी बात करें, पेट 46 ये क्या होता है, ये खासा ध्यान रखिएगा एक एंजाइम है, एक ऐसा एंजाइम है। पेट का मतलब तो ध्यान रखिएगा, हमारे यहाँ पर अगर देखा जाए तो एक बोतल मानी जाती है, बोतल मतलब प्लास्टिक की बोतल होती है। खासा अगर देखा जाए तो पेट बोतल, इसको हम पेट प्लास्टिक बोतल के रूप में जानते हैं या फिर पाई एथिलीन टेरेफ्थलेन के रूप में जानते हैं। क्या बोलते हैं इसको, पाई एथिलीन टेरेफ्थलेन के रूप में जानते हैं। बेसिक अगर देखा जाए तो यहाँ पर खासा ध्यान रखिएगा। अब इस एंजाइम की जब बात की जाए तो इस एंजाइम का संदर्भ क्या है, ये एंजाइम अपने आप में काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये अभी गहरे समुद्र में पाया गया, गहरे समुद्र में पाया गया और गहरे समुद्र में पाया गया तो इसका संदर्भ क्या है भाई, गहरे समुद्र में पाया चाहे ऊपर पाया जाए। खासा ध्यान रखिएगा कील यूनिवर्सिटी के जो प्रोफेसर होते हैं, खासा अगर देखा जाए तो ये लोग कहाँ से हैं, जर्मनी से संबंधित है। तो जर्मनी में कील यूनिवर्सिटी पड़ती है, उसी के संबंधित आपके शोधकर्ताओं ने क्या किया था, इसको खोजा था।
अब इस बिंदु की बात की जाए तो इस बिंदु का संबंध क्या है? ये बिंदु ये है कि जो हमारा प्लास्टिक का बोतल होता है, सामान्यतः आपने देखा होगा कि कोई प्लास्टिक का बोतल है, जैसे मान लेते हैं ये हमारे पास बोतल है, अभी बोतल हम जमीनी में दबा दें और 10 साल बाद खुदाई करें तो बोतलवा में ऐसे पानी मिलेगा, ठीक है। लेकिन अब हमारे यहाँ पे कहा गया नहीं, गलत बात है, ये प्लास्टिक का बोतल खत्म नहीं होता है। लेकिन ये ध्यान रखिएगा, ये एक ऐसा एंजाइम है जो प्लास्टिक के बोतल को भी टाई टाई फिस कर देता है, तो उसी कारण से इसको नाम दिया गया पेट 46, खासा पॉलीएथेनाइल के रूप में अगर इसकी बात की जाए तो पेट 46 ध्यान रखिएगा प्लास्टिक को भी कह सकते हो कि आने वाले दिनों में विघटित कर देता है, खास करके उसे छोटी छोटी श्रृंखलाओं में तोड़ देता है। तो ये एक एंजाइम के रूप में जाना गया। क्लियर। आगे की बात है कि बताइए, बताइए उस शहर का नाम बताइए जहां पर भारत ने पाकिस्तान को हरा करके पुरुषों के स्क्वैश टीम प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता। इनमें से कौन से ऐसे व्यक्ति हैं जो इससे संबंधित नहीं थे? स्क्वैश के बारे में आपने सुना होगा, स्क्वैश प्रतियोगिता की जब बात की जाए तो उसके लिए अभी हमने क्या किया, पाकिस्तान को हरा दिया, जीतता कहाँ है बेचारा, लेकिन फिर भी हमने फिर से हरा दिया। अगर उस पहलू की बात की जाए तो उस पहलू को लेकर के ध्यान रखिएगा कि पाकिस्तान को हरा करके हमने अपना गोल्ड मेडल या फिर स्वर्ण पदक प्राप्त किया स्क्वैश टीम के लिए। तो यहाँ पर कौन से ऐसे व्यक्ति होते हैं जो यहाँ पर इस टीम के हिस्सा नहीं माने जाते हैं? सबसे पहली बात अगर कहा जाए तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो इस टीम के परिप्रेक्ष्य में ध्यान रखिएगा, यहाँ पर अगर देखा जाए तो सौरभ घोषाल इन्होंने था, अभय सिंह यहाँ पर देख मिलते हैं, महेश मानवालकर की जब बात की जाए तो ये शामिल थे। जो एक व्यक्ति इसमें शामिल नहीं था वो था पंकज आडवाणी, क्योंकि पंकज आडवाणी के बारे में आपने सुना होगा, ये एक बड़े प्रसिद्ध स्कूनर खेलर माने जाते हैं। मतलब स्कूनर की जब बात की जाए तो ये भी अपने आप में गेम होता है। आपने देखा होगा एक तो बढ़न का मेज होता है और फिर छोटा छोटा गोला रखा जाता है और उसके बाद ऐसे लोग आदमी करता है खच, तो उसके बाद हमारे यहाँ पे उसे कहते हैं वो गुच्ची जो होता है नहीं, गुल्ली में पिलाना। तो यहाँ पे गुच्ची और गुल्ली का संदर्भ नहीं होता है, कांच वाली गोली नहीं आती थी बचपन में, आपने देखा होगा ये सब मारते थे लोग तो पिल जाता था, तो यहाँ पे डंडा से पिलाया जाता है। तो स्कूनर की जब बात की जाए तो स्कूनर का संबंध ध्यान रखिएगा, ये इसके खिलाड़ी माने जाते हैं। बाकी सौरभ घोषाल, अभय सिंह, महेश मानवालकर की जब बात की जाए तो इन्होंने स्क्वैश टीम प्रतियोगिता में क्या किया, अपना गोल्ड मेडल पक्का किया। किस परिप्रेक्ष्य में? आपके पाकिस्तान को हरा करके, ठीक है। खासा यहीं पर अगर देखा जाए तो 14 अक्टूबर 2023 अगर देखा जाए तो भारत के बाहर किस देश में विशालतम अंबेडकर प्रतिमा का अनावरण किया गया? हम अपने यहाँ पे अगर देखा जाए तो एक अंबेडकर प्रतिमा का अनावरण किया गया और इस पहलू की जब बात की जाए तो इस पहलू का संबंध हमें देखने मिलता है। सबसे पहली बात तो ये ध्यान रखिएगा, अंबेडकर प्रतिमा की जब बात की जाए तो इसके लिए ध्यान रखिएगा महाराष्ट्र में अंबेडकर की एक विशेष प्रतिमा आयोजित की जा रही है और महाराष्ट्र में जो आयोजित किया जा रहा है उसका नाम क्या है, तो उसका नाम है स्टैच्यू ऑफ नॉलेज। क्या? स्टैचू ऑफ नॉलेज की जब बात की जाए तो ये इसे नाम दिया गया है। अच्छा, अगर हम बात की तो स्टैचू ऑफ नॉलेज ये तो आप भी जानते हैं। अभी हमारे यहाँ पे नाम सुना था कि इसके बारे में, स्टैचू ऑफ यूनिटी।
ये कहाँ से संबंधित है? तो ये आपके गुजरात में आपको देखने मिलता है, ठीक है, गुजरात में। स्टैचू ऑफ पीस आपने कहाँ पे सुना? खासा राजस्थान की बात करें, राजस्थान में। अभी आपने इक्वलिटी के बारे में सुना था, इक्वलिटी, इक्वलिटी की जब बात की जाए तो ये कहाँ पर, तो यह आपको देखने मिलता है खास करके जब हम बात करते हैं तेलंगाना, तो तेलंगाना हैदराबाद में इसकी स्थापना की गई। स्टैचू ऑफ वेलनेस, वेलनेस की जब बात की जाए तो ये कहाँ पर, यह आपके मध्य प्रदेश में आपका स्थापित किया गया। <laughs> मध्य प्रदेश का भी एक वीडियो काफ़ी वायरल हो रहा है, अभी हमने भी देखा। केबीसी में क्वेश्चन पूछा गया कि बताइए भारत देश का ऐसा कौन सा मुख्यमंत्री है जो अपनी की गई घोषणाओं के नाते जाना जाता है और उस घोषणाओं को कभी नहीं पूरा करता, इसी कारण से उसे हम घोषणा मशीन के रूप में जानते हैं। तो ऑप्शन दिया गया था कई सारे, हमें भी आकर्षण लगा कि भाई कौन सा एक ऐसा व्यक्ति है जो झूठा ही इतना बड़ा, इतना झूठा है कि अपना घोषणा कर देता है पूरा नहीं करता है। तो यहाँ पे नाम दिया गया, वो नाम था वह मामा जी का, शिवराज सिंह चौहान। मैंने कहा इस सब व्यक्ति की प्रवृत्ति है, हमें तो नहीं पता था कि अनाउंस कर देता है लेकिन उसे पूरा नहीं करता है। तो शिवराज सिंह चौहान का नाम ध्यान रखिएगा, मध्य प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। बहरहाल यहाँ पे देखा जाए तो विशालतम अंबेडकर प्रतिमा की स्थापना की बात की गई, तो ये कहाँ से संबंधित था, तो ये ध्यान रखिएगा। अभी आपने अमेरिका के बारे में सुना होगा, तो अमेरिका में कुल अलग अलग तेरह जो मूल प्रांत है, उसे मूल प्रांतों की जब बात की जाए तो उसे मूल प्रांतों में खासा ध्यान रखिएगा। हमारे यहाँ पर एक नाम सुना होगा आपने मैरीलैंड के बारे में, क्या कहते हैं, मैरीलैंड। तो मैरीलैंड नाम के लोकेशन की जब बात की जाए तो मैरीलैंड नाम के लोकेशन में क्या किया गया, इसको स्थापित किया गया है। खासा अगर देखा जाए तो इसे जो नाम दिया गया है वो नाम दिया गया है statue of, statue of equality. Statue of equality की जब बात की जाए तो इसके बनाने वाले संदर्भ में अगर देखा जाए तो स्टैचू ऑफ इक्वलिटी की जब बात की जाए तो इस परिप्रेक्ष्य नाम ध्यान रखिएगा, ये करीब करीब 19 फीट की बनाई गई है और 19 फीट में जो बनाई गई है वह किसके माध्यम से, तो एक व्यक्ति है जिनका नाम है राम सुतार, ठीक है। तो राम सुतार की जब बात की जाए तो राम सुतार के माध्यम से इसे बनाया गया है। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, अगर इस पहलू की बात की जाए तो अभी तक में हम कह सकते हैं अंबेडकर का जो संदर्भ है हमारे यहाँ से संबंध था, लेकिन विदेश की जब बात की जाए तो पहली बार विदेश में ये आपका स्थापित किया गया और ये कहाँ पे आपके मैरीलैंड से देखने को मिल जाता है। जो खास करके जो बाबा साहब अंबेडकर की बात की जाए, जिनका कहना है कि शिक्षा शेरनी का दूध है, जो जितना पिएगा उतना दहाड़ेगा, तो इस पहलू को लेकर के, इनके जीवंत सपनाओं को लेकर के, जैसे संविधान की बात की जाए, इनके शिक्षाओं, इनके संदेशों की बात की जाए, इनके मानव अधिकारों की बात की जाए, समानता की बात की जाए, तो इन सारे पहलुओं को क्या करेगा, वर्ल्ड लेवल पर प्रदर्शित करेगा। खासा ध्यान रखिएगा, आप जानते भी हैं कि अंबेडकर को याद करते हुए हमारे यहाँ पर एक प्रयोजन चलाया जा रहा है जिसका नाम है अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर। क्या कहते हैं, अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर की जब बात की जाए तो इसकी स्थापना करी जा रही है इसी मैरीलैंड में। और इसकी जब बात की जाए तो इस परिप्रेक्ष्य में ध्यान रखिएगा, ये करीब करीब तेरह एकड़ में विस्तारित है। तो करीब करीब तेरह एकड़ में विस्तारित है और इसी परिप्रेक्ष्य में क्या होता है, यहाँ पर इसका नाम देखने को मिलता है।
आगे की बात की जाए, कहा जा रहा है एशियाई खेल में 2022 में निम्नलिखित में से किस एक भारतीय मूल के उनचास वर्ष के सिंगापुर की पहली एथलीट जिन्होंने क्या किया, स्वर्ण पदक जीता। मतलब ऐसा नहीं है कि हमारे यहाँ के लोगों ने गोल्ड मेडल जीता, हमारे यहाँ के रहने वाले और भी लोग जो किसी दूसरे देश में रहते हैं उन्होंने भी क्या किया, गोल्ड मेडल जीता। और उस महिला की जब बात की जाए, उस देवी का नाम क्या होता है, तो उनका नाम ध्यान रखिएगा दलिना पुलम गिल, लिया दोषी, शांति परेरा, अनिता कपूर, किसके रूप में इनका नाम देख मिलता है। तो खासा ध्यान रखिएगा, आपने सुना भी होगा शांति परेरा। शांति परेरा की जब बात की जाए तो शांति परेरा ने क्या किया, इस गेम को जीता। कहाँ से संबंधित है, ये सिंगापुर के रहने वाली है। एक्चुअली इनके पापा की जब बात की जाए तो इनके पापा जो थे वो संयोग से आपके भारत से थे, ठीक है, भारत से इनका संबंध था। और मम्मा की जब बात की जाए तो मम्मा कहाँ से संबंधित थी, ठीक है, अगर इनके मम्मा की बात की जाए तो इनके मम्मा का संबंध कहाँ से था, तो ये सिंगापुर से थे। तो इनके पापा गए थे व्यापार के लिए सिंगापुर, तो वहीं पर इनका क्या हो गया, प्यार मोहब्बत का संदर्भ हो गया। और इस परिप्रेक्ष्य में आप कह सकते हो कि दोनों ने क्या किया, आपस में शादी कर ली। और शादी कर लिया तो उसके बाद आप कह सकते हो कि यहाँ पर इनके परिवार बसे। परिवार बसने के परिप्रेक्ष्य में शांति परेरा, जो कि मूल रूप से हम कह सकते हैं चूंकि इनके पिता भारतीय थे तो इनको भारतीय मूल का कह सकते हैं। और इस परिप्रेक्ष्य में इन्होंने क्या किया, यहाँ पर अपना एशियाई गेमों में गोल्ड मेडल जीता। और इस परिप्रेक्ष्य में इनको हम क्या कहते हैं, सिंगापुर की रहने वाली होती हैं। और खास करके अगर देखा जाए तो उन्होंने किस प्रतियोगिता में, तो दो सौ मीटर दौड़ में, दो सौ मीटर की जो दौड़ प्रतियोगिता होती है उस दौड़ प्रतियोगिता के लिए इन्होंने क्या किया, इस प्रतियोगिता में अपना गोल्ड मेडल जीता। और कह सकते हो सिंगापुर के लिए, अपनी बात यह होती है कि सिंगापुर के लिए यह कह सकते हो कि यहाँ पर इन्होंने पहला गोल्ड मेडल जीता, ठीक है। आगे की जब बात की जाए तो एक नाम ध्यान रखिएगा, निम्नलिखित में से किस एक व्यक्ति की जब बात की जाए दो हज़ार तेईस में शास्त्र रामानुजम पुरस्कार की घोषणा करी गई। और इस पुरस्कार की जब बात की जाए तो इस पुरस्कार के लिए इन्हें चिन्हित किया गया। नाम होता है यूनिक तांग के रूप में, युक्चियाई झांग के रूप में, बिल साविंग के रूप में या फिर साई एवरा के रूप में। अगर इनकी बात की जाए, हम इन लोगों को देखते हैं तो एक ही चीज़ समझ में आता है, इनके मम्मी पापा कभी सास भी बहू थी उस सीरियल को नहीं देखे हैं का है? इस प्यार को क्या नाम दूं, अगर इस सीरियल को ये लोग देख लिए होते तो का इन्हें नाम नहीं समझ में आता। हमारे यहाँ पे पचहत्तरों नाम आपको देख मिलते हैं, हैं? छोटा छोटा नाम होता ना, रवि कभी सभी डबी, उस टाइप का कुछ नाम रख लिए होते। लेकिन ये लोग क्या करते हैं, ये लोग ऐसा नाम रख देते हैं जो का एक बार हम पढ़ ही ना पाए, अब का ही कहा जाए, ऐसा ऐसा नाम रखे हैं। का नाम रखे हैं, यू किंग तांग, ऐसा लग रहा है कोई तकिया बिछौना का नाम है। लुई छियांग छांग छांग, बिल छामिंग, छाई एवरा। तो यहाँ पे जो भी होगा, कुछ भी नाम हो, जो भी हो, बहरहाल संबंधों की बात की जाए तो संबंधों को लेकर के इनका नाम किससे संबंधित होता है, तो सबसे पहली बात तो ये ध्यान रखिएगा, इनका नाम होता है खास करके जुग छियांग झुआंग। क्या नाम होता है, जुग छियांग झुआंग। अगर इनकी बात की जाए तो उन्होंने क्या किया, इस पदक को जीता। बेसिक अगर देखा जाए तो ये आज यूएसए की जब बात की जाए तो यूएसए में एक आपका लोकेशन है बर्कले। तो बर्कले विद्यालय में क्या होते हैं, ये गणित के प्रोफेसर माने जाते हैं। किससे, अगर इनकी बात की जाए तो ये गणित विधा के प्रोफेसर माने जाते हैं। और प्रोफेसर की संकल्पना की जब बात की जाए तो प्रोफेसर की संकल्पना में इन्हें क्या किया गया, इस वर्ष का रामानुजम पुरस्कार दिया गया।
एक्चुअली रामानुजम पुरस्कार की जब बात की जाए तो अनाउंस तो कर दिया गया है, लेकिन ध्यान रखिएगा यह पुरस्कार कहाँ पे दिया जाता है, तो ये कुंभकोणम में दिया जाता है, जहां पे रामानुजम का संबंध था। तो दिसंबर की जब बात की जाए तो दिसंबर में लास्ट टाइम में क्या होता है, यह पुरस्कार दिया जाता है, जहां पे खास करके आप कह सकते हो कि दस हजार अमेरिकी डॉलर की जब बात की जाए, यूएसए डॉलर की जब बात की जाए, तो यह इस पुरस्कार में क्या किया जाता है, दिया जाता है। ये पुरस्कार एक कारण से और ध्यान रखिएगा, अगर इसकी बात की जाए तो इस पुरस्कार को प्राप्त करने वाले की उम्र सीमा रखी गई है केवल केवल बत्तीस वर्ष, मतलब बत्तीस वर्ष से ज़्यादा का कोई व्यक्ति यहाँ नहीं चूज किया जाता है। एक्चुअली उसके पीछे सीन है, क्योंकि आप भी जानते हैं बत्तीस वर्ष की दशा में क्या हो गया था, रामानुजम की डेथ हो गई थी। तो रामानुजम केवल बत्तीस वर्ष तक जिए थे, तो इसी कारण से यहाँ पर उम्र की सीमा रखी गई है कि कोई भी व्यक्ति जो बत्तीस वर्ष का है और उसने गणित के क्षेत्र में कोई विशेष कार्य किया है तो उस संदर्भ को नाम देखने मिलता है। और उस परिपेक्ष की जब बात की जाए तो उसका नाम प्रमुख रूप से देखने मिलता है लुक चियांग झियांग झांग झांग। क्या नाम होता है? लुक चियांग झियांग झांग झांग। कुछ नाम आए नहीं आए ये ध्यान रखिएगा, तो आपको बिल्कुल पेपर में जैसे दिखेगा कहेंगे हाँ बिल्कुल यही तो जवाब था। चलिए आगे की बात की जाए तो एक नाम आता है कि किस उपलब्धि या फिर कार्य के कारण कैटालिन कारिको और ड्रू वीसमैन 2023 के चिकित्सा नोबेल पुरस्कार की घोषणा की गई। ये तो आप भी जानते हैं कि अभी हमारे यहाँ पर नोबेल पुरस्कार घोषित कर दिया गया है। अब नोबेल पुरस्कार की जब बात की जाए तो नोबेल पुरस्कार के अलग अलग कैटेगरी के लिए क्या किया गया, यहाँ पर पुरस्कारों की घोषणा की गई। अगर उसकी बात की जाए तो उसका नाम हमें देखने को मिल जाता है। ठीक है, अगर ये लोग पंजाब से होते ना तो पंजाब में एक का नाम चलता है भोला, तो कई बार आपने सुना होगा पोला सिंह, पोला सिंह। अब पोला सिंह की जब बात की जाए तो एक नाम ध्यान रखिएगा, यहाँ पे कंफ्यूजन भी नहीं होता है। क्यों? क्योंकि पोला सिंह महिला भी है और पोला सिंह पुरुष भी है, तो आप इसमें कंफ्यूजन भी नहीं कर पाते। अगर इनका संबंध पंजाब से होता ना तो ऐसे सामान्य नाम को क्या मिलता, इनकी अवस्था में देखने को मिलता है। बहरहाल ये पता नहीं कौन देश के रहने वाले हैं। कैटालिन कारिको ड्रू वीसमैन, अगर इनकी बात की जाए तो इनका नाम किससे संबंधित होता है, तो खासा ध्यान रखिएगा, इनको अब की बार का क्या किया गया, नोबेल पुरस्कार दिया गया। नोबेल के बारे में तो आप भी जानते हैं, खास करके किसके द्वारा, royal Swedish academy. Royal Swedish academy की जब बात की जाए तो उसके माध्यम से क्या होता है, यह पुरस्कार आपका वितरित किया जाता है। अलग अलग कैटेगरी की जब बात की जाए, जैसे साहित्य का नोबेल होता है, आपके चिकित्सा का नोबेल होता है, फिजिक्स का नोबेल होता है, केमिस्ट्री का नोबेल होता है, पीस का नोबेल होता है, तो अलग अलग कैटेगरी के लिए आपका नोबेल दिया गया। बेसिक अगर देखा जाए तो यहाँ पर किसको दिया गया, तो ये दिया गया ड्रू वीसमैन और कैटालिन कारिको को। किस कारण से दिया गया था, तो अभी आपने सुना था कि जो हमारे यहाँ पर मैसेंजर मैसेंजर अर्थात एम आर एन ए होता है, उस प्रौद्योगिकी पे कार्य करने के लिए कौन सी प्रौद्योगिकी थी, तो आप भी जानते अभी कोविड बीमारी फैली थी, तो कोविड बीमारी के संदर्भ में आप कह सकते हो कि विभिन्न प्रकार के टीके डेवलप किए गए थे। तो कोविड बीमारी के टीकाकरण की जब बात की जाए तो उस टीकाकरण के संदर्भ में खास करके मैसेंजर आरएनए को आधारित करते हुए एक जो टीकाकरण डेवलप किया गया उसके लिए क्या किया गया, इनको यह पुरस्कृत किया गया। ठीक है, तो यह पुरस्कार इन्हें देखने को मिल जाता है। किस परिप्रेक्ष्य में, एम आर एन ए की जब बात की जाए तो उनका नाम देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो कैटालिन कारिको और ड्रू बेसमैन, क्या नाम होता है, कैटालिन कारिको और ड्रू बेसमैन, इनका नाम ध्यान रखिएगा। बेसिक अगर देखा जाए तो एक नाम आता है कि निम्नलिखित में से कौन से एक ऐसे एशियाई खेल है जिसमें ट्रैप पुरुष टीम स्पर्धा में हमने क्या किया, गोल्ड मेडल जीता। और गोल्ड मेडल जीत बात की बात की जाती है तो उसमें हमारे सदस्यों में से कौन से एक व्यक्ति इसमें शामिल नहीं थे। आ, सबसे पहली बात अगर कही जाए तो आप कह सकते हो कि एशियाई गेम जो अभी आपके चल रहे हैं कहाँ पे, हांगझो के अंतर्गत आयोजित हो रहे हैं। हांगझो की जब बात की जाए तो वहाँ पर हमारे यहाँ पे भारतीयों की जब बात की जाए तो अब की बार सौ पार, आप भी जानते हैं कि सौ से ज़्यादा पदकों को हमने जीत लिया है। और उस परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो वहाँ पर आप कह सकते हो कि ट्रैप इस स्पर्धा जो पुरुषों से संबंधित होती है उसमें अगर देखा जाए तो उसमें भी हमने क्या किया, गोल्ड मेडल जीता। अब गोल्ड मेडल तो हमने जीता, लेकिन आप भी जानते हैं कई सारी टीम अलग अलग तरीके से प्रतिभाग करती हैं, उसमें कौन सा व्यक्ति यहाँ पे शामिल नहीं था। तो व्यक्ति की जब बात की जाए तो पृथ्वीराज टोंडी मन का नाम संबंधित होता है, या यहीं पर आप कह सकते हो कि आपके किनाना चेन्नई का नाम होता है, जोरावर सिंह संधू का होता है, या फिर आपके ऐश्वर्य प्रताप सिंह का होता है। तो ऐश्वर्य प्रताप सिंह का नाम ध्यान रखिएगा क्योंकि इनका संबंध इससे नहीं होता है। बाकी तीनों की जब बात की जाए तो बाकी तीनों ने क्या किया, इस ट्रैप प्रतियोगिता में क्या किया, गोल्ड मेडल जीता था। तो गोल्ड मेडल की जब बात की जाए तो उन्होंने क्या किया, इस गोल्ड मेडल को जीता। हाँ, एक चीज और ध्यान रखिएगा कि ये तो भारत की पुरुष टुकड़ी होती है, लेकिन अगर यहीं पे हम महिला की बात करें तो महिला टुकड़ी ने भी क्या किया, ट्रैप प्रतियोगिता में अपना रजत पदक पुख्ता किया था। तो महिलाओं की जब बात की जाए तो महिला ट्रैप प्रतियोगिता, ट्रैप मतलब ध्यान रखिएगा निशानेबाजी, आप ऐसे नहीं समझ पा रहे होंगे। निशानेबाजी की जब बात की जाए तो आप तो जान गए ना, वो जो बंदूक वगैरह होता है उसके माध्यम से किया जाता है। तो इस पहलू की जब बात की जाए तो निशानेबाजी को लेकर के ध्यान रखिएगा। निशानेबाजी ट्रैप प्रतियोगिता में इन तीनों ने पुरुषों के संदर्भ में क्या किया, आप कह सकते हो कि गोल्ड मेडल जीता। और यहीं पर अगर देखा जाए तो महिलाओं के माध्यम से खासा ध्यान रखिएगा, इन्होंने क्या किया, रजत पदक जीता था। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा खासा। यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपने जैसे नाम सुना होगा किसके बारे में, राजेश्वरी कुमारी, राजेश्वरी कुमारी। राजेश्वरी कुमारी के अलावा अगर देखा जाए तो यहीं पे नाम में आपने सुना होगा किसके बारे में, जैसे मनीषा कौर, मनीषा कौर। और मनीषा कौर के अलावा अगर देखा जाए तो एक नाम और आपने सुना था, प्रीति रजक। तो प्रीति रजक की जब बात की जाए तो इनका भी नाम देखने मिलता है, प्रीति।
एक प्रीति ये होती हैं जो रजत पदक जीती हैं, एक पद ऐसी आती हैं जो खाली बहत्तर मेहर का मुंह बनाती हैं। तो प्रीति का नाम भी ध्यान रखिएगा, इन्होंने भी यहाँ पर रजत पदक जीता। तो खासा नाम ध्यान रखिएगा, प्रीति रजक, मनीषा कौर और राजेश्वरी कुमारी, इन सब के माध्यम से क्या किया गया, रजत पदक जीता गया। जबकि निशानेबाजी के पुरुष की जब बात की जाए तो उन्होंने क्या किया, गोल्ड मेडल जीता। ठीक है, आगे की बात की जाए तो एक नाम ध्यान रखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा एक ऐसा व्यक्ति है जिसने एशियाई खेलों में जो उन्नीसवें नंबर का आयोजित किया गया उस पदक में जीतने वाली पहली महिला गोल्फर के रूप में चूज की गई। गोल्फर की जब बात की जाए तो आप भी जानते हैं गोल्फ के मामले में भी अब की बार भारत ने क्या किया, रिकॉर्ड हासिल किया। क्योंकि रिकॉर्ड की जब बात की जाए मतलब इससे पहले हमारे यहाँ पर महिला कभी भी आपके आ, गोल्फर के रूप में चूज नहीं की गई थी। महिला मतलब गोल्फ, अगर इसकी बात की जाए तो अभी तक हमने कभी भी गोल्फ प्रतियोगिता में कोई मेडल नहीं जीता था। हाँ, भारत के परिप्रेक्ष्य अगर देखा जाए तो भारत ने पुरुष के गोल्फ में दो बार पदक जीता है। और पुरुष गोल्फ की जब बात की जाए तो वो भी जो आपको देखने मिलता है खासा एक होते हैं लक्ष्मण सिंह, तो लक्ष्मण सिंह के माध्यम से एक बार हमने जीता था। और लक्ष्मण सिंह के अलावा अगर देखा जाए तो एक व्यक्ति होते हैं जिनका नाम था शिव कपूर, तो दो बार हमने केवल क्या किया, पदक जीता है। पहली हमने जीती है लक्ष्मण सिंह के द्वारा। लक्ष्मण सिंह की जब बात की जाए तो उन्होंने कब जीता था, ये उन्नीस सौ बयासी में जीते थे। और पुरुषों के संदर्भ में शिव कपूर जो जीते थे वो कब जीते थे, तो ये दो हज़ार दो में जीते थे। तो हमने पुरुष के केवल दो जीते थे, महिलाओं के एक भी नहीं जीते थे। तो पहली बार हमने महिलाओं के परिप्रेक्ष्य में यहाँ पर क्या किया, पदक जीता। और इस पदक की जब बात की जाए तो यहाँ पर नाम आता है अदिति अशोक का। अदिति अशोक के बारे में आपने सुना होगा, हालांकि इन्होंने गोल्ड मेडल नहीं जीता, गोल्ड मेडल से चूक गई, लेकिन इनकी जब बात की जाए तो इन्होंने जो पदक जीता है वो रजत पदक है। रजत पदक मतलब आप कह सकते हो दूसरा स्थान, जिसको हम सिल्वर मेडल के रूप में कह सकते हैं। तो यहां पर आप कह सकते हो कि गोल्फर के रूप में क्या होता है, अदिति अशोक का नाम देखने को मिल जाता है। ठीक है, अदिति अशोक की जब बात की जाए तो अदिति अशोक का नाम ध्यान रखिएगा, क्योंकि पहली बार महिला गोल्फ खिलाड़ी ने यहां पर कोई पदक जीता है। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। कहा जाता है कि हमारे एशियाई खेल दो हज़ार बाईस में पुरुषों की जो तीन हज़ार मीटर की स्टीपल चेंज दौड़ होती है उसमें क्या किया गया, किस एक व्यक्ति के द्वारा एक गोल्ड मेडल जीता गया। यहां पर अगर बिंदु की बात की जाए तो इसका संबंध प्रमुख रूप से देखने को मिलता है। बेसिक अगर देखा जाए तो इस पहलू को लेकर के किसका संबंध हो जाता है, पान सिंह तोमर, <laughs> इनके ऊपर तो मूवी बनी हुई है, मदन सिंह के माध्यम से, अविनाश सांबले के माध्यम से, या फिर आपके नवीन कुमार। कौन से एक ऐसे व्यक्ति होते हैं जिन्होंने तीन हज़ार मीटर की एक स्टीपल दौड़ दौड़ी और उसमें इन्होंने अपना गोल्ड मेडल पुख्ता किया। तो हांगझोउ की जब बात की जाए तो हांगझोउ के अंदर जो आपका एशियन गेम प्रतियोगिता आयोजित किया जा रहा है उसमें गोल्ड मेडल जीतने वाले जो व्यक्ति होते हैं उनका नाम होता है अविनाश सांबले। क्या नाम होता है, अविनाश सांबले की जब बात की जाए तो इनका संदर्भ ध्यान रखिएगा, क्योंकि इन्होंने क्या किया, तीन हजार मीटर, कितना, तीन हजार मीटर स्टीपल दौड़ की जब बात की जाए, स्टीपल दौड़ मतलब आप तरीके से समझिएगा बाधा दौड़ जिसको हम कहते हैं। ठीक है, तो इन्होंने क्या किया, स्टीपल चेंज में दौड़ को कह सकते हो दौड़ करके इन्होंने क्या किया, इसको यहाँ पर खास करके गोल्ड मेडल जीता। अगर देखा जाए तो इन्होंने इस दौड़ को केवल केवल आठ दशमलव उन्नीस दशमलव पचास क्या किया था, सेकंड में इस दौड़ को पूरा किया।
मतलब आप कह सकते हो कि करीब करीब आठ मिनट उन्नीस सेकंड, कितना, आठ मिनट उन्नीस सेकंड में इन्होंने क्या किया, तीन किलोमीटर फर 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 दौड़े होंगे हमें लगता है। तो इन्होंने क्या किया, यहाँ पर दौड़ करके गोल्ड मेडल जीता और इनका संबंध होता है अविनाश सामले। हाँ बिल्कुल सही करो, चीता है ही है, क्योंकि भैया आठ मिनट में तीन किलोमीटर इतना तो हम लोग सोचेंगे, कहीं जाएंगे ट्रैक वैक पे तो ऐसा करेंगे तीन बार, आज हमको दौड़ना है सर्किट, थोड़ा ग्लूकोज का पानी देना, तो जब तक इतना हम करेंगे तब तक आदमी आधा दूरी तो निपटा दिया है, ठीक है। तो चीते हैं, बिल्कुल सत्य बात है, क्योंकि आठ मिनट सच्ची बता रहे हैं, आठ मिनट में तो टम्पू ना जाए तीन किलोमीटर की दूरी। हम लोग बैठे हैं ना, यात्रा करते रहते हैं, आठ मिनट तो नहीं है लगता है, टम्पू से ज़्यादा ही तेज दौड़ते हैं। अच्छी बात है। चलिए आगे की बात की जाए तो एक नाम ध्यान रखिएगा, एशियाई खेल दो हज़ार बाईस। एक व्यक्ति होते हैं जिनका नाम है तजिंदर पाल सिंह तूर। अगर इनकी बात की जाए तो इन्होंने क्या किया, साठ फुट प्रतियोगिता के अंतर्गत स्वर्ण पदक जीता है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो इनका नाम प्रमुख रूप से देखने मिलता है। <laughs> दस मिनट में रनिंग कर देते हैं तीन सौ। <laughs> हाँ सही कह रहे हो, दस मिनट में तीन सौ मीटर ही दौड़ पाएंगे, उससे ज़्यादा ना। भला ऐसी बात ना है, एक संदर्भ था जहाँ पे हमने भी आ, कह सकते हो पच्चीस मिनट लगत नहीं, पच्चीस पच्चीस किलोमीटर दौड़े थे चार घंटे में, ठीक है। चार घंटे में पच्चीस किलोमीटर हमने भी दौड़ा है। एक बार फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम था तो बैग लेके दौड़ना होता ना, दस किलो का वेट, तो वेग भी था और पच्चीस किलोमीटर दूरी भी थी, लेकिन हाँ पसीने छूट गए थे गुरु। हम दौड़ रहे थे तो एक गिलास पानी लेते पीते और एक गिलास पानी सर पे तुरंत डालते, मतलब चलते चलते ये हालत हो गई थी। पुलिस वाले में नहीं दौड़ पाए थे, ये बात ज़रूर आप सब भी जानते हैं, वहाँ पे थोड़ा सा संदर्भ था। चलिए यहाँ पर हम किसकी बात करें, तजिंदर सिंह पारतूर। अगर इनकी बात की जाए तो उनका संबंध साठ फुट, साठ फुट वही है, गले पर रखना और फिर आपको घुमा करके फेंकना। तो तजिंदर सिंह तूर की जब बात की जाए तो उनका नाम किससे संबंधित होता है, तो ये नाम ध्यान रखिएगा, बीस दशमलव एक आठ, बीस दशमलव तीन छः या फिर आपके बीस उन्नीस दशमलव नौ सात या फिर आपके उन्नीस दशमलव सात चार। तो इनकी जब बात की जाए तो इनका संबंध किससे होता है, तो आप भी जानते हैं बीस दशमलव तीन छः मीटर। कितना, बीस दशमलव तीन छः मीटर दौड़ा आ, मतलब आ, गोला फेंक करके इन्होंने क्या किया, आप कह सकते हो इन्होंने यहाँ पर गोल्ड मेडल जीता, ठीक है। तो स्वर्ण पदक जीतने वाले तजिंदर सिंह पाल की जब बात की जाए तो ये किससे संबंधित होते हैं, ये साठ फुट में आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। साठ फुट की जब बात की जाए तो साठ फुट से इनका संबंध आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। बेसिक अगर देखा जाए तो ये इस तरीके से कह सकते हो कि इतिहास में जब हम एशियन गेम की बात करें तो एशियन गेम में यह इस पदक को जीतने वाले चौथे नंबर के व्यक्ति हो जाते हैं, क्योंकि इससे पहले भी प्रद्युम्न सिंह जैसे एक व्यक्ति थे और इसके अलावा अगर देखा जाए तो जोगिंदर सिंह एक व्यक्ति थे, जोगिंदर सिंह के अलावा बहादुर सिंह ऐसे थे जिन्होंने इस पुरुष प्रतियोगिता के संदर्भ में कह सकते हो गोल्ड मेडल जीता है। लेकिन तजिंदर की जब बात की जाए तो ये चौथे नंबर के व्यक्ति होते हैं जिन्होंने इस प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता, ठीक है। आगे की बात की जाए तो एक नाम आता है कि निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी जोड़ी है जिन्होंने एशियाई खेल दो हज़ार बाईस में खास करके टेनिस में गोल्ड मेडल जीता। टेनिस प्रतियोगिता की जब बात की जाए तो इसका नाम प्रमुख रूप से देखने मिलता है।
क्लियर। टेनिस प्रतियोगिता की जब बात की जाए तो टेनिस प्रतियोगिता के लिए इनका नाम प्रमुख रूप से देखने को मिलता है। टेनिस प्रतियोगिता बेसिक अगर देखा जाए तो इस प्रतियोगिता के लिए टेनिस मिश्रित युगल का संबंध हमें देखने को मिलता है। किस एक जोड़ी ने एशियाई खेल में 2022 में टेनिस मिश्रित युगल प्रतियोगिता को यहाँ पे क्या किया, जीता। बेसिक रोहन बोपन्ना ऋतुजा भोसले के द्वारा, तुंगचो आंगचो चाचोंग आंगचो चुआंग चिंचांग चो जाना, या फिर सुमित नांगल अंकिता रैना के द्वारा, या फिर रोहन बोपन्ना युकी भावनी के द्वारा। कौन से ऐसे व्यक्ति होते हैं जिन्होंने क्या किया, यहाँ पर एशियाई खेल प्रतियोगिता में खास करके गोल्ड मेडल जीता था? रोहन बोपन्ना, ऋतुजा भोसले, या फिर रांगल सुमित नांगल अंकिता रैना, या फिर आपके रोहन बोपन्ना युकी भावरी, या फिर आपके चौचौ चाचा चौचा चाचा चौचा। नाम की जब बात की जाए तो इस नाम का संबंध हमें देखने को मिलता है। तो खासा आपने सुना होगा इस प्रतियोगिता की जब बात की जाए तो यहाँ पर किसका नाम देख मिलता है, तो खासा ध्यान रखिएगा, आपने कई बार सुना होगा रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले। क्या नाम होता है? रोहन बोपन्ना और ऋतुजा भोसले की जब बात की जाए तो इन्होंने क्या किया है, खास करके जब हम बात करते हैं टेनिस के बारे में तो टेनिस प्रतियोगिता की जब बात की जाए उसमें भी कौन सा, मिश्रित युगल, ठीक है। तो टेनिस प्रतियोगिता के मिश्रित युगल की जब बात की जाए तो यहाँ पर इन्होंने क्या किया, यहाँ पर इन्होंने खास करके गोल्ड मेडल जीता। क्या किया, गोल्ड मेडल यहाँ पर इन्होंने जीता। खासा अगर देखा जाए तो इन्होंने क्या किया था, चाइनीज खिलाड़ी को हिराया था। तो चाइनीज खिलाड़ी को हिरा करके अपना गोल्ड मेडल यहाँ पे पुख्ता किया। क्लियर, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। बेसिक अगर देखा जाए तो एक संदर्भ को ध्यान रखिएगा जिसको हम किसके रूप में जानते हैं, कहा जाता है कि भारत के स्केटिंग दल ने एशियाई खेलों में अपना डैश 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 पदक जीता। मतलब अगर बात करें तो हमारे यहाँ पर स्केटिंग प्रतियोगिता के बारे में आपने सुना होगा। अगर उसकी बात की जाए तो उस स्केटिंग प्रतियोगिता को लेकर के हमारे भारत के द्वारा क्या किया गया, यहाँ पे पदक जीता गया। और इस पदक की संकल्पना की जब बात की जाए तो इस पदक को लेकर के क्या नाम होता है, चौथा पदक जीता, या फिर आपके पहला पदक जीता, या फिर आपके दूसरा पदक जीता, या फिर आपका तीसरा पदक जीता। तो ये खासा ध्यान रखिएगा, होंगजो में हमने पहली बार अपना पदक जीता और पहली बार हमने पदक जीता तो इस कारण से हम कह सकते हैं कि यह खेलों के परिप्रेक्ष्य में स्केटिंग दल की जब बात की जाए तो स्केटिंग दल का आपका पहला पदक था। स्केटिंग की जब बात की जाए तो खासा आपने सुना होगा, यहाँ पे जब हम महिला की बात करते हैं तो महिला स्केटिंग प्रतियोगिता में खास करके जो 3000 मीटर की आपकी प्रतियोगिता थी, अगर इसमें देखा जाए तो इस परिप्रेक्ष्य में आपने सुना होगा खासा जिसे हम रिले टीम के रूप में जानते हैं। स्केटिंग मतलब ध्यान रखिएगा, आपने देखा होगा एक ठो मनई होता है जो हाथ में एक ठो मसाल टाइप की संरचना होता है, उसे लेकर के दौड़ता है। जैसे 200 मीटर जाता है तब तक दूसर का खड़ा होता है, ऐसे पकड़ा देते हैं तो दूसर का भाग जाता है, और उसके बाद तीसर का, ऐसे तीन चार लोग मिल करके क्या करते हैं, इसको दौड़ते हैं। तो रिले टीम के रूप में इसे जाना जाता है। खास करके अगर महिला टीम की बात की जाए तो आपने नाम सुना होगा जैसे हीरल संधू। हीरल संधू की जब बात की जाए तो हीरल संधू का नाम आता है। हीरल संधू के अलावा अगर देखा जाए तो आपने सुना होगा कार्तिक क्या नाम था? कार्तिक, कार्तिका जगदीश्वरन, क्या नाम था? कार्तिका जगदीश्वरन की जब बात की जाए तो एक नाम इनका आता है। और साथ ही साथ आरती कस्तूरन, क्या नाम है? आरती कस्तूरन की जब बात की जाए तो आरती कस्तूरन का नाम देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो आरती कस्तूरन की जब बात की जाए तो आरती कस्तूरन, कार्तिका, हीरल संधू, इन तीनों ने क्या किया था, यहाँ पर गोल्ड मेडल जीता। बेसिक अगर देखा जाए तो इस परिप्रेक्ष्य में आप कह सकते हो इनको कौन सा पदक प्राप्त हुआ, तो इन्होंने जो पदक जीता वो खास करके रजत पदक जीता, रजत पदक जीता, तो इनका नाम प्रमुख रूप से देख मिलता है, ठीक है। इन्होंने क्या जीता? रजत, रजत नहीं, इन्होंने कांस्य जीता था, ठीक है, माफी चाहते हैं। कांस्य नाम के पदक की जब बात की जाए तो कांस्य महिलाओं के द्वारा जीता गया। और इसी परिप्रेक्ष्य में नाम दे रखिएगा कांस्य प्रतियोगिता की जब बात की जाए तो कांस्य हमारे यहाँ पर पुरुषों के द्वारा भी जीता गया। ये एक ऐसी प्रतियोगिता है, खास करके रिले दौड़ की जब बात की जाए तो इसमें भारत के महिला और भारत के पुरुष दोनों ने क्या किया, पदक जीता। जहां पे हीरल संधू, कार्तिका, आरती कस्तूरन, इन्होंने क्या किया, 3000 मीटर को लेकर के। और इसी परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो पुरुष का भी नाम ध्यान रखिएगा, क्योंकि पुरुष की जब बात की जाए तो आपने सुना होगा जैसे आर्यन पाल, आर्यन पाल, आर्यन पाल के अलावा अगर देखा जाए तो आपने आनंद कुमार, आनंद कुमार, आनंद कुमार के अलावा अगर देखा जाए तो आपके सिद्धांत और विक्रम, क्या नाम था, सिद्धांत और विक्रम, इन लोगों ने मिलकर के क्या किया, इस प्रतियोगिता में अपना कांस्य पदक जीता। तो इस तरीके से ध्यान रखिएगा, हमारे यहाँ पर कांस्य पदक की जब बात की जाए तो कांस्य पदक को लेकर के हमने दोनों कैटेगरी में, मतलब महिला में भी और पुरुष में भी हमने क्या किया, यहाँ पर दो पदक जीते। दो पदक जीते मतलब आप कह सकते हो कांस्य पदक जीता, खास करके पुरुष के लिए आपका कांस्य और महिला के लिए भी आपका कांस्य पदक। तो अगर हम बात करते हैं स्केटिंग प्रतियोगिता या फिर जिसको रिले टीम दौड़ के रूप में जानते हैं, तो इसका नाम ध्यान रखिएगा। बेसिक अगर देखा जाए तो एक व्यक्ति होते हैं मालदीव के राष्ट्रपति। मालदीव के राष्ट्रपति के रूप में अभी हाल फिलहाल में किन्होंने चुनाव जीता है। चुनाव की जब बात की जाए तो चुनाव पद्धति को लेकर के अगर देखा जाए तो इसका नाम प्रमुख रूप से देखने को मिलता है। इस पहलू की जब बात की जाए तो डॉक्टर मोहम्मद मुइज्जू के रूप में होते हैं, इब्राहिम मोहम्मद सोली के रूप में होते हैं, मोहम्मद नसीद के रूप में जाने जाते हैं या फिर कासिम इब्राहिम के रूप में जाने जाते हैं। मालदीव, मालदीव के बारे में आपने सुना होगा। भारत की अवस्थिति की जब बात की जाए तो भारत की अवस्थिति में ये क्या है, ये बंगाल की खाड़ी है और बंगाल की खाड़ी के बाद ये अरब सागर है, ये तो आप जानते हैं। यहाँ पे कौन सा होता है, यहाँ पे आपका लंका, श्रीलंका होता है। और श्रीलंका के बाद यहाँ पे आपने सुना होगा पाक स्टेट, पाक स्टेट का नाम ध्यान रखिएगा। अच्छा, मलक्का जल संधि की जब बात की जाए तो इसका भी नाम ध्यान रखिएगा। यहाँ पे एक संधि है, थोड़ा सा बताएंगे। यहाँ गुजरात की जब बात की जाए, यहाँ पर एक संधि आपको देखने मिलती है, ठीक है। जैसे यहाँ पे मलक्का देख मिलता है, मलक्का के अलावा अगर यहाँ देखा जाए गुजरात में, ये कौन सी संधि होती है, थोड़ा सा बताएं।
अरब सागर में खासा ध्यान रखिएगा। तो जैसे यहाँ श्रीलंका है तो यहाँ पे आपके कुछ विशेष द्वीपों का समूह है जिसे हम क्या नाम देते हैं, मालदीव के रूप में जानते हैं। ठीक है, तो मालदीव की जब बात की जाए तो मालदीव को आधारित करते हुए खासा ध्यान रखिएगा इसका नाम देख मिलता है। भारत और मालदीव की जब बात की जाए तो बिल्कुल सही करो, आठ डिग्री चैनल की जब बात की जाए तो आठ डिग्री चैनल क्या करता है, हमारे और भारत के बीच में एक अंतर तय करता है, एक डिग्री रेखा जो हमें भारत और इसके बीच में देखने मिलती है। प्रमुख रूप से अगर देखा जाए तो यहाँ पर किसकी बात चल रही है, तो यहाँ पे नाम ध्यान रखिएगा, मालदीव के परिप्रेक्ष्य में इसका नाम प्रमुख रूप से देखने को मिलता है। ये डॉक्टर मोहम्मद मुइज्जू के रूप में होता है या फिर किससे नाम देखने मिलता है। तो खासा नाम ध्यान रखिएगा, आपने मुइज्जू के बारे में सुना होगा, डॉक्टर मोहम्मद मुइज्जू। डॉक्टर मोहम्मद मुइज्जू की जब बात की जाए तो ये यहाँ के क्या हो जाते हैं, अभी हाल फिलहाल में राष्ट्रपति होते हैं। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, मालदीव में कौन सी राजधानी होती है, तो आप भी जानते हैं माले यहाँ की राजधानी होती है। माले की जब बात की जाए तो माले यहाँ की राजधानी होती है। 2023 में भौतिकी के लिए नोबेल पुरस्कार की घोषणा की गई और देखा जाए तो भौतिक पुरस्कार का नोबेल पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ, ये नाम होता है पियरे एगस्टिको को, फ्रेंके कास्ट को, एनी एल हुइलियर को। हे भगवान, कुल मिल जाएगा लेकिन इनको बढ़िया बढ़िया नाम नहीं मिलेगा। भौतिकी के लिए नोबेल पुरस्कार जीता गया और भौतिकी के लिए नोबेल पुरस्कार की जब बात की जाए तो यह नोबेल पुरस्कार हमें देख मिलता है पियरे एगस्टोनी को, या फिर आपके फ्रेंके कास्ट को, या फिर एनी एल हुइलियर को, या फिर आपके उपरोक्त सभी। एक्चुअली इनकी जब बात की जाए तो इन्होंने एक बड़ा महत्वपूर्ण काम किया कि जो हमारे इलेक्ट्रॉन की गतिशीलता होती है, इलेक्ट्रॉन की जो गतिशीलता होती है उसको लेकर के इन्होंने क्या किया था, शोध किया था इलेक्ट्रॉन की गतिशीलता, और उसमें जो पूरा पूरा एक अध्ययन होता उसको इन्होंने क्या किया, पूरी तरीके से संदर्भ लिया और यहीं पर बताया कि कैसे प्रकाश जो एटो सेकंड में चलता है, एटो सेकंड की जब बात की जाए तो एटो सेकंड में कैसे मूव करता है, उसके दालों में उत्पन्न जो विशेष प्रकार के दोलन होते हैं उसमें उत्पन्न जो संरचना होती है उसको इन्होंने क्या किया, पूरी तरीके से देखा। तो परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो इन्होंने इसके लिए पूरा संदर्भ जीता। अब ये भाषा आपको नहीं समझ में आ रही है ना, इलेक्ट्रॉन की गतिशीलता, प्रकाश का एटो सेकंड, चलो ठीक है, कुछ तो पता है। एक चीज पता होगा, टीबी जानते हो ना, टीबी एटो पुरनका होता है। अगर हम बात करते हैं तो इसका नाम क्या होता है हमारे यहाँ पर, अगर देखा जाए तो इस परिप्रेक्ष्य में क्या कहेंगे, टीबी की जब बात की जाए, ये सही रहा भाई, का लिखे हो एक बार फिर से तनी लिखो तो, का लिखे हो, भांग पीकर। <laughs> वाह भाई वाह, कुछ ऐसे टैलेंटेड लोग आते हैं। पूरा लिखो एक बार फिर से तो, भांग पीकर का लिया था, फेरे लिए, भांग पीकर फेरे लिए, भांग पीकर फेरे लिए, आ, एनी ने प्रकाश के साथ, एनी ने प्रकाश के साथ।
बहुत अच्छी बात है। भांग पी के फेरे लिए एनी ने प्रकाश के साथ। भांग मतलब सीधे बात, इतना तो हम भी समझ पा रहे हैं, ये भौतिकी का हो जाएगा। और पीकर की जब बात की जाए तो पीकर से पियरे, ओहो हो, ओ माय गॉड, यही तो टैलेंट है। फेरे मतलब आप कह सकते हो फेरेंक, फेरेंक। और एनी, एनी मतलब एनी हुलियर, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, जिसने भी बनाया है मतलब काबिल तारीफ है। तो भांग पीकर <laughs> फेरे लिए एनी ने प्रकाश के साथ, तो आधारित करते हुए आप कह सकते हो कि इसका संदर्भ क्या होगा, भौतिकी पेरे। और यहाँ पर अगर कह सकते हो कि फेरेंक, और फेरेंक के अलावा आपका एनी। बैलू की जब बात की जाए तो इसका परिपेक्ष कैसे होता, तो इन्होंने नोबेल पुरस्कार जीता। और नोबेल पुरस्कार की जब बात की जाए तो जैसा कि हम बता रहे थे अपनी चर्चा को लेकर के कि ये जो एलईडी टीवी होती है, उस एलईडी टीवी की जब बात की जाए तो उस एलईडी टीवी को लेकर के खासा ध्यान रखिएगा, इन्होंने क्या किया, शोध किया। तो एलईडी की जब बात की जाए तो इसका नाम प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है, ठीक है। आगे की बात की जाए तो एक नाम ध्यान रखिएगा कि भारत और बांग्लादेश ने उमरोई मेघालय में वार्षिक सैन्य अभ्यास का ग्यारहवां संस्करण शुरू किया है। अगर देखा जाए तो इसका परिप्रेक्ष्य हमें देखने को मिलता है। बेसिक अगर देखा जाए तो उमरोई मेघालय के अंतर्गत, उमरोई मेघालय की जब बात की जाए तो वहाँ पे वार्षिक सैन्य अभ्यास अगर इसकी बात की जाए तो इसका ग्यारहवें नंबर का संस्करण देखने को मिलता है। पिक्चर ट्यूब तो पुराने वाली टीवी में था, अब वाली जो टीवी है उसमें आपने देखा होगा छोटे-छोटे डॉट्स होते हैं, एलईडी होती है जिसके माध्यम से क्या होता है वो बड़ी तेजी से कनेक्ट करते हैं। तभी आपने देखा होगा बहुत हाई क्वालिटी का भी पिक्सल जो होता है उसमें आप फिगर को समझ नहीं पाते कि उसमें बारीक सा भी आपको अंतर दिखे, ठीक है। बहरहाल उमरोई मेघालय की जब बात की जाए तो वहाँ पे एक वार्षिक सम्मेलन आयोजित हुआ आपके नौसेना को लेकर के, और ये भारत और बांग्लादेश से संबंधित है। तो इसका नाम क्या था, इसका नाम था संप्रीति। संप्रीति की जब बात की जाए तो इसका ग्यारहवां संस्करण। किस एक देश के एथलीट ने दो मिनट से भी कम समय में स्कैम लाइन पर 100 मीटर चल करके विश्व रिकॉर्ड बताया? एक्चुअली आप भी जानते हैं, हमारे यहाँ पर देखा जाए तो आप गांव में देखे होंगे ना, गांव में कुछ नट समुदाय के संबंधित व्यक्ति आते हैं जो रस्सी बांधते हैं और रस्सी बांध करके क्या करते हैं, इसके ऊपर मूवमेंट करते हैं। तो ये तो संकल्पना होती है गाँव की, लेकिन पहली बार एक ऐसे व्यक्ति होते हैं जिन्होंने क्या किया, इस प्रतियोगिता को करीब करीब 1600 मीटर ऊंचाई, 1600 मीटर ऊंचाई मतलब समझ पा रहे हो ना, लगभग लगभग डेढ़ किलोमीटर ऊंचाई, उतना ऊंचा आदमी वहीं पे क्या करे, हिल डुल के गिर जाए। लेकिन यह एक ऐसे व्यक्ति होते हैं जिन्होंने क्या किया, इन्होंने 1600 मीटर, आप कह सकते हो बड़ी महत्वपूर्ण संकल्पना होती है कि इन्होंने 1600 मीटर खास करके आप कह सकते हो कि ऊंचाई पर जाकर के, ऊंचाई पर जाकर के इन्होंने उस पर भी बड़ी तेजी के साथ क्या किया, यहाँ पर चलने का रिकॉर्ड बनाया। खास आप कह सकते हो कि ये 100 मीटर की जो दूरी होती है इन्होंने करीब करीब आप कह सकते हो एक दशमलव चौदह सेकंड में, मतलब एक मिनट चौदह सेकंड की जब बात की जाए तो इतने ही टाइम में क्या किया, आपने इस दूरी को कनेक्ट कर लिया। मतलब आप कह सकते हो एक मिनट चौदह सौ, एक मिनट चौदह सेकंड में उन्होंने क्या किया, इस दूरी को सौ मीटर की दूरी को कवर कर लिया। तो इनका संबंध कहाँ से होता है, तो ये आप कह सकते हो कि हमारे यहाँ पर चाइना से संबंधित माने जाते हैं और इसी कारण से इन्होंने क्या किया, वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया। ठीक है, वर्ल्ड रिकॉर्ड की जब बात की जाए तो इन्होंने एक तरीके से कह सकते हो यहाँ पर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। हालांकि इससे पहले अगर इनकी बात की जाए तो एक व्यक्ति थे फ्रांस के, फ्रांस के व्यक्ति की जब बात की जाए तो उनके पास ये रिकॉर्ड था और उनके पास जो रिकॉर्ड था वो आप कह सकते हो कि इस परिप्रेक्ष्य में इन्होंने जो दूरी कवर करी थी वह कवर करी थी एक दशमलव पाँच नौ मिनट में। ठीक है, तो करीब करीब दो मिनट में इन्होंने क्या किया था, इस दूरी को कवर किया था। लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने केवल केवल एक दशमलव चौदह मिनट में फरफर फरफर दौड़ गए रसरी पर, खास करके कहाँ पर, आपके सोलह सौ मीटर ऊंचाई पर, जो दो पहाड़ियों के बीच में आपकी बांधी गई थी। हालांकि ये ऐसा नहीं है इतने चले हैं, ये लगभग लगभग दो सौ बाईस मीटर चले हैं, लेकिन प्रतियोगिता का जो एक आधार था वो कितना था, वो केवल केवल सौ मीटर का मानक था, तो इस कारण से इसको रखा गया। ठीक है, वार्षिक अगर देखा जाए तो यहाँ पे नाम आता है कि दो हज़ार बाईस में एशियाई खेलों के कैनो स्पर्धा में कांस्य पदक जीतने वाले अर्जुन सिंह और सुनील सिंह सलाम कितने साल लग गए। कैनो प्रतियोगिता की जब बात की जाए तो आपने देखा होगा ना, नदिया में नैया डोले, तो उस परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो हमारे यहाँ पर एक ऐसी नौका जिसको छोटी सी नौका होती है, आप कह सकते हो कि एक पतली सी नौका होती है और इस नौका में क्या होता है, एक ऐसी संरचना होती है जिसमें खाली दुइये मनई बैठ पाते हैं। आप बैठेंगे और आपकी बकलोलिया बैठेगी, लेकिन ध्यान रखिएगा यहाँ पे किसी का बहाना नहीं चलेगा। यहाँ पे दोनों लोग बैठेंगे ना तो दोनों लोगों को क्या करना पड़ेगा, चप्पू चलाना पड़ेगा, नहीं वहीं बीच धार में क्या करेंगे, आपकी नैया उलट पलट जाएगी। तो इस प्रतियोगिता की जब बात की जाए तो ये अपने आप में बड़ी बेकार प्रतियोगिता कही जा सकती है। क्यों? क्योंकि यहाँ सेल्फी खींचने वाला तीसरा नहीं होता है, यहाँ पे दो व्यक्ति होते हैं और दोनों को चप्पू चलाना पड़ेगा, तभी आप क्या करेंगे, नदी के इस पार उस पार जाएंगे। तो खासा ध्यान रखिएगा, इसको हम क्या कहते हैं, कैनो प्रतियोगिता के रूप में जानते हैं। अब कैनो प्रतियोगिता की जब बात की जाए तो कैनो प्रतियोगिता में हमारे ही देश से संबंधित है अर्जुन सिंह और सुनील सिंह। इन्होंने क्या किया, इस परिपेक्ष्य की जब बात की जाए तो इन्होंने इसमें कांस्य पदक जीता। ठीक है, पहली बात तो ये ध्यान रखिएगा, इन्होंने कांस्य पदक जीता। और कांस्य पदक जीतने के मामले में अगर देखा जाए तो इस परिप्रेक्ष्य को ध्यान रखिएगा, यहाँ पे एक व्यक्ति है जिनका नाम है अर्जुन सिंह। अर्जुन सिंह की जब बात की जाए तो अर्जुन सिंह का संबंध कहाँ से है, अर्जुन सिंह की जब बात की जाए तो ये हमारे यहाँ पर रुड़की उत्तराखंड से देख मिलते हैं। और आ, सुनील सिंह की जब बात की जाए तो ये आपके मिजोरम से देखने को मिल जाते हैं। मणिपुर, मणिपुर मिजोरम की जब बात की जाए तो वहां से इनकी अवस्थिति आपको देखने को मिल जाती है। ठीक है, तो मणिपुर से सुनील सिंह होते हैं और अर्जुन सिंह आपके रुड़की से संबंधित होते हैं। दोनों ने मिलकर के क्या किया, इस प्रतियोगिता में अपना सबसे तेज चप्पू चलाया। और आप कह सकते हो कि यहाँ पर इन्होंने कितने सालों के बाद, कितने सालों के बाद यहाँ पे प्रतियोगिता को जीता। तो प्रतियोगिता की जब बात की जाए तो प्रतियोगिता को इन्होंने यहाँ पर आप कह सकते हो कि उनतीस साल के बाद जीता। उनतीस साल के बाद इस प्रतियोगिता में क्या किया, इन्होंने पदक जीता था। इससे पहले अगर देखा जाए तो उन्नीस सौ चौरानवे में हमारा पदक प्राप्त हुआ था, खास करके जब ये प्रतियोगिता हिरोशिमा में आयोजित की गई थी। तो हिरोशिमा की जब बात की जाए उन्नीस में, तो उस टाइम पे हमारे देश के संबंधित कह सकते हो कुछ व्यक्ति थे जिन्होंने कांस्य पदक जीता था। तो कांस्य पदक हिरोशिमा में उन्नीस सौ चौरानवे में आया था। उसके बाद उनतीस साल लग गए, तब हमने क्या किया, कैनो प्रतियोगिता में खास करके कांस्य पदक जीता है। दो व्यक्ति हैं, अर्जुन सिंह और सुनील सिंह। बेसिक अगर देखा जाए तो नाम ध्यान रखिएगा, नासा के माध्यम से अभी किस एक अंतरिक्ष एजेंसी ने कलिस्पो मिशन को संयुक्त प्रक्षेपण में भाग लिया है। अगर देखा जाए तो इस परिप्रेक्ष्य में नाम ध्यान रखिएगा, हमारे यहाँ पर देखा जाए तो हमारे यहाँ पर एक पहलू आता है कि नासा के माध्यम से अभी हमारे यहाँ पर एक अंतरिक्ष एजेंसी होती है जिसने क्या किया, कैलिस्पो मिशन में खासा भाग लिया। कैलिस्पो मिशन की जब बात की जाए तो सीधे शब्दों में ध्यान रखिएगा, हमारे यहाँ पर अगर देखा जाए तो इसको क्या किया गया, अभी बंद कर दिया गया है। ये सत्रह वर्षों तक एक मिशन चला था। खास करके अगर देखा जाए तो ये हमारे यहाँ पर विभिन्न मसलों जैसे जलवायु की बात करता है, जलवायु के अलावा जैसे मौसम की बात करता है, ठीक है, जलवायु, जलवायु के अलावा मौसम, मौसम के अलावा जैसे वायु की गुणवत्ता, इन सारे मुद्दों पे क्या करता है, ये पूरी तरीके से वार्तालाप करता है। मतलब इन सब विषयों पे क्या करता है, शोध करता है और उसके लिए यह मिशन आपका लॉन्च किया गया था कलिस्पो मिशन के रूप में। खास करके अगर देखा जाए clouded aerosol lidar, clouded aerosol lidar infrared pathfinder satellite organisation, अगर इसकी बात की जाए तो ये इसका पूरा पूरा नाम था। तो अब इस मिशन को पूरी तरीके से समाप्त कर दिया गया है। खासा ये नासा और नासा के अलावा एक और संस्था आपने सुना होगा सी एन ई एस, क्या बोलते हैं, सी एन ई एस की जब बात की जाए तो उसके माध्यम से इसको चालू किया गया था। सी एन ई एस अगर इसकी बात की जाए तो इसके माध्यम से इसको चालू किया गया था, जिसके माध्यम से आप कह सकते हैं कि जलवायु की बात हो या आपके मौसम की बात हो या वायु की गुणवत्ता की बात हो, तो इन सब चीज़ों को जांचने के लिए इसको लगाया गया था। लास्ट टाइम अगर देखा जाए तो लास्ट टाइम जब आपके ऑस्ट्रेलिया की जंगल की आग लगी थी, ऑस्ट्रेलिया में जब जंगल में आग लगी थी तो उसमें हमने जो डाटा वगैरह का प्रयोग किया था वह इसी के माध्यम से दिए गए डाटा का हमने प्रयोग किया था, ठीक है। तो इस परिपेक्ष की जब बात की जाए तो इस परिपेक्ष को ध्यान रखिएगा। ये कहाँ की एजेंसी है, तो ये आपके फ्रांस की एजेंसी है। जैसे इसरो कहाँ का है, इसरो भारत का है, ठीक है। आपके फ्रांस की जब बात की जाए तो फ्रांस की सी एन ई एस के रूप में जानी जाती है। नासा तो आप भी जानते हैं अमेरिका का होता है। खास करके आपने सुना होगा उन्नीस सौ अट्ठावन में क्या किया गया था, इसकी आधारशिला रखी गई थी। इसरो की जब बात की जाए तो ये आपके पंद्रह अगस्त, खास करके देखा जाए तो पंद्रह अगस्त सन उन्नीस सौ उनहत्तर को इसकी स्थापना करी गई थी। पंद्रह अगस्त सन उन्नीस सौ उनहत्तर की स्थापना करी गई थी। यस सोमनाथ के बारे में आपने सुना होगा जो वर्तमान इसके अध्यक्ष होते हैं। और बंगलुरु की जब बात की जाए तो बंगलुरु क्या होता है, इसका कार्यालय, इसका मुख्यालय देख मिलता है, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। कहा जा रहा है कि विश्व पशु दिवस 2023 की थीम क्या होती है। विश्व पशु दिवस की जब बात की जाए तो विश्व पशु दिवस की थीम अब की बार की हमें देखने को मिलती है। पशु दिवस के बारे में तो आप भी जानते हैं जो हमारे पालतू जानवर होते हैं, तो पालतू जानवरों के लिए हम खास करके चार अक्टूबर का नाम ध्यान रखिएगा, क्योंकि चार अक्टूबर को क्या मनाते हैं, विश्व पशु दिवस के रूप में आयोजित करते हैं।
अब इसी पशु की बात की जाए तो पशु को लेकर के हमारे यहाँ पर जो पशु दिवस आयोजित किया जाता है उसकी हमने एक थीम रखी। थीम का जो संदर्भ था वो था कि man and dog, forest and livelihood, sustainable people and planet, shared planet, great और स्मॉल, लव देम ऑल। सीधे शब्दों में आप कह सकते हो कि हमारे यहाँ पे रखा गया कि ग्रेट आर स्मॉल, मतलब छोटा हो या बड़ा हो, जानवर तो जानवर है और इसीलिए हमें सबको क्या करना है, प्रेम करना है। तो खासा ध्यान रखिएगा चार अक्टूबर जिसको हम विश्व पशु दिवस के रूप में जानते हैं, और पशु दिवस की जब बात की जाए तो इसका नाम प्रमुख रूप से ध्यान रखिएगा। खासा अगर देखा जाए तो ये हमारे यहाँ पर आप भी जानते हैं कि एक संस्था होती है जिसको हम कहते हैं वर्ल्ड एनिमल। वर्ल्ड एनिमल की जब बात की जाए तो इसका पूरा नाम होता है वर्ल्ड एनिमल प्रोटेक्शन। तो वर्ल्ड एनिमल प्रोटेक्शन की जब बात की जाए तो ये बताया जाता है कि एक व्यक्ति थे जिनका नाम था हेनरिक जिमरेन, हेनरिक जिम्मेरेन। तो हेनरिक जिम्मेरन की जब बात की जाए तो इनके माध्यम से क्या किया गया था, इसको पहली बार आयोजित किया गया था। बेसिक अगर देखा जाए तो इसकी शुरुआत कब हुई थी, तो 1931 से इसकी शुरुआत मानी जाती है। कब से? 1931 की जब बात की जाए तो 1931 से इसकी शुरुआत मानी जाती है। और पहली बार जब इसका आयोजन किया गया था तो करीब करीब 5000 से ज़्यादा लोगों ने क्या किया था, इसमें पार्टिसिपेट भी किया था। और पार्टिसिपेट करने के परिप्रेक्ष्य में आप कह सकते हो इनका ये मानना था कि भाई देखो हमारे यहाँ पर जो पशु होते हैं, चाहे वो आवारा पशु हो, चाहे पालतू पशु हो, चाहे छोटे पशु हो या फिर बड़े पशु हों, इन सबकी जब बात की जाए तो इन सबको हमें क्या करना है, संरक्षित करना है और उस संदर्भ को लेकर के इसकी बात करी जाती है। ठीक है, बात की जाती है कि निम्नलिखित में से किस एक जोड़ी ने एशियाई खेल 2022 में आ, खास करके जब हम बात करते हैं तीरंदाजी, तो तीरंदाजी प्रतियोगिता में इन्होंने क्या किया, अपना गोल्ड मेडल जीता। तीरंदाजी प्रतियोगिता की जब बात की जाए तो तीरंदाजी प्रतियोगिता में इन्होंने क्या किया, गोल्ड जीता। देखिए जिसको जाना है भैया वो बिल्कुल जा सकता है। बाकी यहाँ पर इस संकल्पना की जब बात की जाए तो ये संकल्पना हम 50 बार बोल चुके हैं, आज फिर से इक्यावन बार बोलने जा रहे हैं, क्योंकि आप भी जानते हैं ये जो क्लास होती है चाहे वो शनिवार की हो या रविवार की हो, ये दोनों क्लासेज कब से कब तक होती हैं, तो ये 9 बजे से लेकर के 11 बजे तक चलती हैं। ठीक है, तो अगर आपके पास समय नहीं है, आपको क्लास ख़त्म लगती है, समझ में नहीं आती है, तो आप बिल्कुल क्लास को लाइक करके बड़े इत्मीनान से जा सकते हैं। लेकिन हमारी क्लास ये 11 बजे तक चलने वाली है और हम बार बार कहते हैं कि जब शुरू मजबूरी में किए थे लेकिन मज़ा आ रहा है तो बिल्कुल मज़ा आ रहा है, हम समय से पहले तो नहीं जाने वाले। ठीक है, चलिए यहाँ पर हम किसकी बात करें, यहाँ पे हम बात करें खासा ध्यान रखिएगा एशियाई गेम प्रतियोगिता में तीरंदाजी के अंतर्गत। और तीरंदाजी प्रतियोगिता की जब बात की जाए तो यहाँ पर इन्होंने क्या किया, गोल्ड मेडल जीता। गोल्ड मेडल की जब बात की जाए तो उनका नाम किससे संबंधित देखने को मिल जाता है, तो खासा आपने सुना होगा इस परिपेक्ष्य की जब बात की जाए तो ज्योति सुरेखा का नाम आपने सुना था। तो ज्योति सुरेखा बेन्नम और आपके ओजस प्रवीण देवातले, क्या नाम होता है, ओजस प्रवीण देवातले की जब बात की जाए और साथ ही साथ ज्योति सुरेखा बेन्नम, अगर इनकी बात की जाए तो उन्होंने क्या किया, इस प्रतियोगिता में अपना गोल्ड मेडल जीता।
और गोल्ड मेडल जीत करके आप कह सकते हो कि कहीं ना कहीं हमारे यहाँ पर अगर देखा जाए तो इस प्रतियोगिता के परिप्रेक्ष्य में इनका नाम प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है, खास करके अगर देखा जाए तो इस पहलू को लेकर के, ठीक है। इन्होंने कंपाउंड मिश्रित में, ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, कंपाउंड मिश्रित की जब बात की जाए तो कंपाउंड मिश्रित में क्या किया, यहाँ पर इन्होंने गोल्ड जीता, ठीक है। गोल्ड की जब बात की जाए तो गोल्ड पदक यहाँ पर इन्होंने जीता, ठीक है। बेसिक अगर देखा जाए तो एक नाम आता है कि 2023-24 में ईरानी कप परिप्रेक्ष्य में शेष भारत ने किस टीम को हरा करके अपने आप को चयनित घोषित किया। मतलब अगर देखा जाए तो हमारे यहाँ पर अभी एक प्रतियोगिता होती है जिसको हम नाम देते हैं ईरानी कप। ईरानी कप की जब बात की जाए तो ईरानी कप के परिप्रेक्ष्य में अभी शेष भारत, शेष भारत की जब बात की जाए तो एक टीम होती है, ये ध्यान रखिएगा। श्रेष्ठ भारत की जब बात की जाए तो शेष भारत क्या है, ये एक अपने आप में टीम मानी जाती है और इस टीम ने क्या किया है, अभी एक टीम को हराया है और हरा करके ये चैंपियन बना है। हराने की जब बात की जाए तो उन्होंने किसे हराया, तो ये हराया था सौराष्ट्र टीम को। सौराष्ट्र टीम की जब बात की जाए तो सौराष्ट्र टीम को इन्होंने हराया। खास करके देखा जाए तो ये राजकोट में प्रतियोगिता आयोजित की गई थी। राजकोट आप भी जानते हैं जो आज वर्तमान में गुजरात में पड़ता है, तो वहां पर खास करके यहां पर इन्होंने क्या किया, इस प्रतियोगिता को कह सकते हो कि 175 रन से 175 रन से हरा करके खास करके आप कह सकते हो ईरानी कप, ईरानी कप प्रतियोगिता को जीत लिया। ईरानी कप खासा ध्यान रखिएगा, ये क्रिकेट संबंधित एक प्रतियोगिता होती है, ठीक है। तो क्रिकेट संबंधित एक आपकी प्रतियोगिता होती है। खासा अगर देखा जाए तो यहाँ पर 175 रनों से इनको क्या किया गया, हरा दिया गया, ठीक है। तो इस परिप्रेक्ष्य में ध्यान रखिएगा, सौराष्ट्र ने क्या किया, यहाँ पर हारा। और शेष भारत की जब बात की जाए तो शेष भारत ईरानी कप को पूरी तरीके से जीता था, ठीक है। आगे की बात की जाए तो एक नाम ध्यान रखिएगा, आईसीसी पुरुष वनडे विश्व कप प्रतियोगिता 2023 के लिए वैश्विक राजदूत किसे नियुक्त किया गया? वैश्विक राजदूत की जब बात की जाए तो वैश्विक राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? अभी आपने आईसीसी के बारे में सुना होगा। आईसीसी की जब बात की जाए तो आईसीसी का बड़ा संदर्भ चल रहा है। खास करके देखा जाए तो आईसीसी जिसकी स्थापना 1905 में की गई, आपने सुना भी होगा। खास जब हम बात करते हैं बिन्नी जी के बारे में तो बिन्नी जी क्या हो जाते हैं, इसके अध्यक्ष हो जाते हैं। और वर्तमान आप जानते हैं कि दुबई की जब बात की जाए तो दुबई में क्या होता है, इसका हेडक्वार्टर होता है। खासा अगर देखा जाए तो अभी आपने सुना होगा इसके ब्रांड एम्बेसडर की बात की जाए तो ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए हैं, तो अक्षय कुमार की जब बात की जाए तो अक्षय कुमार इसके ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए। लेकिन जब हम वैश्विक राजदूत की बात करते हैं तो जो वर्ल्ड लेवल पे इसको रिप्रेजेंट करे उसे किस नाम से जाना जाता है, तो उसे नाम दिया गया मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर। खास करके भारत रत्न सचिन तेंदुलकर की जब बात की जाए तो उनका नाम ध्यान रखिएगा, क्योंकि इन्हें क्या किया गया है आप भी जानते हैं, ये छह बार वर्ल्ड कप खेले हैं, ठीक है। वर्ल्ड कप की जब बात की जाए तो वर्ल्ड कप खेलने वालों में जो एक विशेष नाम आता है उनका नाम आता है सचिन तेंदुलकर। सचिन तेंदुलकर छह बार क्या किए हैं, इस प्रतियोगिता को खेले हैं। और अंततः आप जानते हैं कि 2011 में इन्होंने क्या किया था, वर्ल्ड कप जीता भी था। तो 2011 में वर्ल्ड कप इन्होंने जीता भी था। बेसिक अगर देखा जाए तो इसी परिप्रेक्ष्य में ध्यान रखिएगा, इनकी जब बात की जाए तो 2011 में इन्होंने वर्ल्ड कप जीता और प्रमुख रूप से छह बार इन्होंने इस गेम को कह सकते हो कि खेला था। परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो सचिन तेंदुलकर को इसी कारण से क्या किया गया, यहाँ पर आपके ब्रांड एम्बेसडर खासा राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। आईसीसी जिसके बारे में हमने बताया कि 1905 में इसकी स्थापना की गई थी। बिन्नी की जब बात की जाए तो बिन्नी इसके अध्यक्ष हो जाते हैं और खास करके दुबई की जब बात की जाए तो दुबई में इसका मुख्यालय होता है। एम्बेसडर शाहरुख खान है। अच्छा, एम्बेसडर की जब बात की जाए तो एम्बेसडर आपके शाहरुख खान होते हैं। एक्चुअली आप भी जानते हैं किसी भी प्रतियोगिता की जब बात की जाए तो जब कोई प्रतियोगिता बहुत बड़े लेवल पे होती है, ठीक है, बहुत बड़े लेवल पे होती है, तो खासा ध्यान रखिएगा यहाँ पर अलग-अलग पहलुओं के लिए अलग-अलग व्यक्तियों को नियुक्त किया जाता है। तो एस आर के की जब बात की जाए तो ये भी आपके ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किए गए हैं। जैसे हमने बताया कि वैश्विक राजदूत, तो वर्ल्ड लेवल पे जो व्यक्ति होगा उसे क्या नाम दिया गया है, सचिन तेंदुलकर। लेकिन यहीं पर अगर देखा जाए तो अक्षय कुमार का नाम ध्यान रखिएगा, जब हम बात करते हैं किसके बारे में, यूके के बारे में, तो इसके ब्रांड एम्बेसडर इसके नियुक्त किए गए हैं, ठीक है। तो यूके की जब बात की जाए तो यूके के रूप में इनका नाम प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है। अलग-अलग मशहूर जो सेलिब्रिटी हैं उनको क्या किया जाता है, यहाँ पे आपके नियुक्त किए गए हैं, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा किसके बारे में जब हम बात करते हैं अपने यहाँ पे खासा आपके आईसीसी वर्ल्ड कप को लेकर के, क्लियर। आगे की बात की जाए तो एक नाम होता है खासा जिसे हम नाम देते हैं कि रसायन विज्ञान। रसायन विज्ञान 2023 का जो नोबेल पुरस्कार दिया गया, और नोबेल पुरस्कार की जब बात की जाए तो मैंगोजी, मैंगी जी, बाविंडी लुइस ई ब्रूस और एलेक्सी आई एकुमेव, अगर इनकी बात की जाए तो इन लोगों ने कौन सा काम किया था जिस कारण से इनको क्या किया गया, केमिस्ट्री का नोबेल पुरस्कार दिया गया। केमिस्ट्री के नोबेल पुरस्कार की जब बात की जाए तो इसकी घोषणा की गई, तो यहाँ पर ये जो पुरस्कार था रसायन विज्ञान का, खास करके मैंगोजी, बाविंडी लुइस और ई ब्रूस, एलेक्सी आई एकुमेव, अगर इनकी बात की जाए तो इनके लिए यह पुरस्कार दिया गया था। खासा अगर देखा जाए तो इसका संदर्भ हमें देखने मिलता है क्लिक केमिस्ट्री और बायो ऑर्थोगोनल केमिस्ट्री के विकास के लिए। और यहीं पर अगर देखा जाए तो प्रकीर्णन प्रभाव में की गई खोजों के लिए, साथ ही साथ क्वांटम डॉट की खोज और उसके संश्लेषण के लिए, या फिर यहीं पर आप कह सकते हो कि इनमें से सभी।
एलेक्सी एक टन मैगी लाई। अच्छा <laughs> एलेक्सी ई टन मैगी लाई, एलेक्सी एक टन मैगी लाई, अच्छी बात है। यहाँ पर इसका सही जवाब क्या होगा? बेसिक अगर देखा जाए तो आप कह सकते हो इनके माध्यम से क्या किया गया, जो क्वांटम डॉट होते हैं उसकी खोज और उसके संश्लेषण के लिए इनको क्या किया गया, इस बार का केमिस्ट्री अर्थात रसायन विज्ञान की जब बात की जाए तो रसायन विज्ञान का खासा आप कह सकते हैं इनको यह पुरस्कार दिया गया। ठीक है, बेसिक अगर देखा जाए तो एक नाम आता है कि बिहार सरकार के माध्यम से अभी हाल फिलहाल में क्या किया गया, एक ई डब्ल्यू एस के लिए दस परसेंट आरक्षण की घोषणा की गई। अब दस परसेंट आरक्षण की जब बात की जाए तो इसका नाम प्रमुख रूप से देख मिलता है न्यायिक सेवाओं के लिए, या फिर सरकारी लॉ कॉलेज के लिए, या फिर एक और दो दोनों के लिए, या फिर आपके इनमें से कोई नहीं। बेसिक अगर देखा जाए तो इसका नाम प्रमुख रूप से देख मिलता है। हमारे यहाँ पर अभी बिहार सरकार के द्वारा, चूंकि आप भी जानते हैं कि अभी आ, कास्ट के आधार पर क्या किया गया, सेंसस किया गया, और जाति जनगणना की जब बात की गई तो उसी जाति जनगणना के बाद यह नाम हमें देख मिलता है। जाति जनगणना जो आपके बिहार में आयोजित की गई उसके बाद क्या किया गया, यह आपके रिजर्वेशन को अगले ही दिवस में घोषित किया गया। तो जाति जनगणना जब हमारे यहाँ पर आई, जाति जनगणना, तो जाति जनगणना की जब बात की जाए जो अभी बिहार सरकार के द्वारा कराई गई, तो बिहार में जैसे ही जाति जनगणना आती है उसके अगले दिन, उसके ही अगले दिन क्या किया गया कि जो हमारे यहाँ पर अगड़ी जाति होती है, हालांकि अगड़ी जातियों में खास करके जो लोग गरीब तबके से हैं, ई डब्ल्यू एस अर्थात इकोनॉमिक वीकर सेक्शन से संबंधित होते हैं, तो उनके लिए सरकार ने क्या कहा है कि जितनी भी न्यायिक सेवाएं हैं या फिर जो सरकारी लॉ कॉलेज हैं उनमें क्या किया जाएगा, इनको रिजर्वेशन दिया जाएगा। तो सरकारी लॉ कॉलेज हो या फिर आपके ई डब्ल्यू एस हो, दोनों के लिए क्या होगा, यहाँ पर रिजर्वेशन दिया जाएगा। ठीक है, आगे की बात की जाए तो एक नाम ध्यान रखिएगा, डैश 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 टोराज हस्बैंड के लिए एशिया पैसिफिक स्क्रीन अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक के नामांकन के रूप में किसका नाम देखने को मिलता है, किसका नाम यहां पर देखने मिलता है जब हम बात करते हैं किसके लिए, टोरांटो, टोरांज हस्बैंड। टोरांज हस्बैंड की जब बात की जाए तो इसके लिए यहां पर क्या किया गया, खास करके निर्देशक के रूप में क्या किया गया, नामांकित किया गया। तो नामांकन की जब बात की जाए तो इसके लिए सबसे पहली बात ध्यान रखिएगा, एशिया पैसिफिक स्क्रीन अवार्ड, मतलब आप कह सकते हो एशिया लेवल पे यह आपका अवार्ड दिया जाता है। और इस परिपेक्ष की जब बात की जाए तो इस परिप्रेक्ष्य में किसका नाम आता है, तो खासा ध्यान रखिएगा रीमा दास का। रीमा दास की जब बात की जाए तो रीमा दास का नाम खासा यहां पर ध्यान रखिएगा, इनको क्या किया गया, एशिया पैसिफिक स्क्रीन अवार्ड में खास करके इस परिप्रेक्ष्य में क्या किया गया है, सर्वश्रेष्ठ, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक के रूप में नामांकित किया गया है। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। रीमा दास की जब बात की जाए तो रीमा दास का नाम यहाँ पे देखने को मिल जाता है।
क्लियर है? किसकी हम बात करें? टोरांज हस्बैंड। तो टोरांज हस्बैंड की जब बात की जाए, टोरांज हस्बैंड मतलब एक ऐसी मूवी जिसके बारे में बताया जाता है, जब हमने गूगल किया तो यहाँ पे बताया जाता है कि एक भाई और भाभी की कहानी के बारे में चर्चा की गई है। ठीक है, भाई और भाभी की जब बात की जाए तो उसकी कहानी के बारे में चर्चा किया गया है। जैसे आपने पैडमैन नाम की मूवी को देखा था, तो पैडमैन मूवी में क्या किया गया था? पैडमैन में एक तरीके से कह सकते हो साफ सफाई की बात की गई थी। हालांकि वहाँ पे भी बात की गई थी कि जो माहवारी होती है, मेंस्ट्रुएशन साइकिल, उसमें वो जो पुराने कपड़े होते हैं उसकी जगह पर सस्ता पैड बनाने की बात की गई। तो इसी तरीके से भाई भाभी की जब बात की जाए तो सीधी सी बात भाई भाभी हैं, इसका मतलब आप कह सकते हो कि दो अपने आप में हस्बैंड वाइफ, और उसी परिप्रेक्ष्य में आप कह सकते हो कि जब किसी भी महिला को माहवारी आती है तो उस दशा में उसकी क्या एक परिस्थिति होती है, तो उस दशा को दर्शाते हुए यहाँ पर उसका दैनिक जीवन कैसे होता है, दैनिक जीवन के अलावा आप कह सकते हो कि उसके रिश्ते कैसे उस टाइम पे हो जाते हैं, रिश्ते के अलावा अगर देखा जाए तो अलग-अलग व्यक्तियों को लेकर के जो उस टाइम पे उसके प्रति मानवीय व्यवहार दर्शाते हैं, या फिर सीधे शब्दों में कह सकते हो कि चूंकि पति पत्नी है तो एक प्रेमी प्रेमिका का एक आधार कैसे होता है, मतलब आप कह सकते हो कि केयर करने के मामले में। तो इन सारी चीज़ों को, इन सारे कथानक को क्या किया गया है यहाँ पर पूरी तरीके से दर्शाया गया है। ठीक है, तो पीरियड या फिर माहवारी की जब बात की जाए तो उस दशा में होने वाले जो क्रिटिकल्स होते हैं या फिर जो उसकी विशेष ज़रूरत होती है, खास करके महिला और महिला के साथ जो उसका पति है, जो उसका वह कह सकते हो कि हस्बैंड है, वो कैसे उसका केयर करता है। तो उसके लिए टोराज हस्बैंड नाम के यहाँ पे फिल्म की बात की जाती है और उसके लिए रीमा दास को सर्वश्रेष्ठ निर्देशक के रूप में चयनित किया गया, जैसे आपके पैडमैन की बात की गई थी। कहा जाता है कि विश्व शिक्षक दिवस हम लोग आयोजित करते हैं, लेकिन यह किस एक दिवस में आयोजित किया जाता है? विश्व शिक्षक दिवस की जब बात की जाए तो इसका नाम प्रमुख रूप से देखने को मिलता है। वर्ल्ड शिक्षक डे की जब बात की जाए तो ये कब आयोजित होता है? तो सीधे शब्दों में ध्यान रखिएगा पाँच अक्टूबर। एक्चुअली आप भी जानते हैं पाँच सितंबर, पाँच सितंबर क्या होता है? पाँच सितंबर हमारे यहाँ पर राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के रूप में आयोजित होता है। और इस पाँच सितंबर की जब बात की जाए तो आप भी जानते हैं सर्वपल्ली राधा कृष्णन की जब बात की जाए, जो देश के परिप्रेक्ष्य में आप कह सकते हो कि दूसरे राष्ट्रपति के रूप में जाने जाते हैं, उन्हीं के परिप्रेक्ष्य क्या होता है, इसको आयोजित किया जाता है। तो पाँच सितंबर नेशनल होता है और पाँच अक्टूबर की जब बात की जाए तो पाँच अक्टूबर को खास करके वर्ल्ड शिक्षक डे के रूप में आयोजित किया जाता है। बेसिक अगर देखा जाए तो यहाँ पे बात की जाती है कि हमें जो शिक्षा चाहिए उसके लिए हमें क्या है, शिक्षकों की आवश्यकता है। तो शिक्षकों की कमी को दूर करने के लिए वैश्विक आवश्यकता क्या है, शिक्षकों की, शिक्षकों की कमी को दूर करने के लिए, दूर करने के लिए वैश्विक आवश्यकता, वैश्विक आवश्यकता, ये क्या रखा गया था? यह आपकी बार की इसकी थीम रखी गई थी। तो इसकी जो थीम थी वो यही थी कि हमें जो वर्तमान में शिक्षा चाहिए उसके लिए शिक्षक की जरूरत है, तो शिक्षकों की कमी दूर करने के लिए वैश्विक आवश्यकता ये क्या हो जाती है, ये अब की बार की इसकी थीम हो जाती है। अच्छा, एक चीज ध्यान रखिएगा, 5 अक्टूबर को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 5 अक्टूबर की जब बात की जाए तो आपने सुना होगा एक संस्था होता है जिसका नाम है I L O. क्या बोलते हैं? ये I love you का संदर्भ नहीं है, ध्यान रखिएगा, ये I L O है। नाम क्या दिया जाता है? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। मतलब हमारे यहाँ पर मजदूर संघ की जब बात की जाए तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की जब बात की जाए तो उसने क्या किया था, यूनेस्को के संदर्भ में, यूनेस्को की जब बात की जाए तो यूनेस्को के संदर्भ में यूनेस्को की जो सिफारिश होती है उसके माध्यम से एक उन्नीस सौ छाछठ में यूनेस्को ने क्या किया था, यूनेस्को ने आईएलओ के पास एक सिफारिश दिया उन्नीस सौ छाछठ में, और उन्नीस सौ छाछठ के अंतर्गत क्या हुआ, इस पहलू को यहाँ पे दर्शाया कि भैया हमें अपने टीचरों का भी सम्मान करना है और उस टीचरों के सम्मान करने के लिए एक दिवस सुनिश्चित करना चाहिए, और उसी दिवस को हमने क्या कहा, 5 अक्टूबर के रूप में सुनिश्चित किया। तो आईएलओ की जब बात की जाए तो यूनेस्को की सिफारिश के माध्यम से उन्नीस सौ छाछठ से इसको आयोजित किया जाता है। चूंकि यह दिवस 5 अक्टूबर का था तो इसी 5 अक्टूबर को ही हम क्या करते हैं, इस दिवस के रूप में सुनिश्चित करते हैं। ठीक है, आगे की बात की जाए तो एक नाम होता है कि भारतीय नौसेना ने दुश्मन हमले से सुरक्षा के लिए स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली और झुंड रोधी ड्रोन को विकसित किया। यह स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली का नाम हमें देखने को मिल जाता है। ये नाम संबंधित होता है निसार, निहार या प्रबल या फिर निर्माण, किस नाम से इसे जाना जाता है। सबसे पहली बात अगर कही जाए तो इसका संबंध किससे देखने को मिल जाता है, हमारे यहाँ पर भारतीय नौसेना के माध्यम से। भारतीय नौसेना की जब बात की जाए तो अभी हमारे स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम को डेवलप किया जा रहा है और जितने भी झुंड रोधी ड्रोन होते हैं उनको विकसित किया जा रहा है ताकि हम स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली को व्यवस्थित कर पाए। जैसे अभी आपने सुना था किसके बारे में, खासा जब हम बात करते हैं कवच, तो कवच किसके लिए चालू किया गया था? कवच की जब बात की जाए तो कवच था रेलवे के लिए, रेलवे सुरक्षा प्रणाली के लिए। ठीक है, जैसे आपने जीपीएस के बारे में सुना होगा, जीपीएस किससे संबंधित है? जीपीएस की जब बात की जाए तो जीपीएस का संबंध है अमेरिका से, जो नेविगेशन सैटेलाइट के रूप में कार्य करता है। अब हमारे भारत की जब बात की जाए तो भारत का नेविगेशन सिस्टम किसके रूप में जाना जाता है, तो इसकी जब बात की जाए तो इसे हम निसार के रूप में जानते हैं। किसके रूप में? निसार की जब बात की जाए तो निसार, निसार ये वाला होगा, यच वाला, ठीक है, यच वाले की जब बात की जाए तो निसार नहीं निसार होगा। हमारे भारत की जब बात की जाए तो भारत में आपने सुना था नाविक नाम के क्या किया गया था, आपके सैटेलाइट सिस्टम को डेवलप किया गया था जो हमारे यहाँ का नेविगेशन सिस्टम माना जाता है। तो उसी के अंतर्गत निसार की जब बात की जाए तो निसार को आपका लॉन्च किया गया है, जिसका संबंध होता है कि सूचना साझा करने के लिए नेटवर्क, सूचना साझा करने के लिए नेटवर्क। तो सूचना साझा करने के लिए नेटवर्क की जब बात की जाए तो इसकी संकल्पना यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है, ठीक है। नेटवर्क फॉर इंफॉर्मेशन शेयरिंग, क्या कहते हैं? Network for information sharing network, ठीक है। क्या कहते हैं? Network for information sharing, network for information sharing, ये इसका नाम दिया जाता है। तो सूचना साझा करने के लिए विशेष नेटवर्क, ये इसे नाम दिया गया निसार के रूप में। और ये क्या करता है, हमारे यहाँ पर एक स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली के रूप में डेवलप किया गया है, जो कहीं ना कहीं जो झुंड रोधी ड्रोन होता है उसको विकसित किया है, ताकि दुश्मन के जो भी कहीं हमारे यहाँ पर कोई आप कह सकते हो कि ड्रोन वगैरह होते हैं, उससे हम कहीं ना कहीं अपने आप को सुरक्षा करें। तो इस पहलू को ध्यान रखिएगा, ये स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली होती है, ठीक है। बेसिक अगर देखा जाए तो इसका नाम ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे की जब बात की जाए तो नाम ध्यान रखिएगा किसको लेकर के कहा जाता है कि एशियाई खेलों के अंतर्गत लवलीना बोरहेगन ली कियान के माध्यम से कह सकते हो हार गई, और हार करके इन्होंने क्या किया, रजत पदक जीता। अब ली कियांग की जब बात की जाए तो ली कियांग कहाँ से संबंधित हो जाती हैं? ली कियांग, ली कियांग नाम से ही पता चला कीड़ा मकोड़ा खाने वाले बने हैं, तो अगर इनकी बात की जाए तो इनका संबंध कहाँ से होगा? ली की कियांग, ली की कियांग की जब बात की जाए तो इनका नाम प्रमुख रूप से देखने को मिलता है। ये कहाँ की रहने वाली हैं? चाइना की, दक्षिण कोरिया की, जापान की या फिर आपके रूस की। इनकी जब बात की जाए तो इनका संबंध प्रमुख रूप से ली किकियांग, ली किकियांग अगर इनकी बात की जाए तो इनका संदर्भ कहाँ से होता है? तो इनके संबंध की जब बात की जाए तो सीधी सी बात इनका नाम ध्यान रखिएगा, इनका जो संबंध होता है वो चाइना से देखने को मिलता है। चाइना की रहने वाली ली किकियांग हो जाती है। और ली किकियांग की जब बात की जाए तो इन्होंने क्या किया, 75 किलोग्राम कैटेगरी में, 75 किलोग्राम कैटेगरी में कह सकते हो कि यह गोल्ड मेडल जीती हैं। और गोल्ड मेडल जीतने के परिप्रेक्ष्य अगर देखा जाए तो लवलीना जो हमारे भारत से संबंधित होती हैं, उन्होंने क्या किया, रजत पदक जीता। तो चाइना के संदर्भ में इनका नाम ध्यान रखिएगा, इस परिप्रेक्ष्य अगर देखा जाए तो इनका नाम प्रमुख रूप से, ठीक है। बेसिक अगर देखा जाए तो नाम की बात की जाती है तो एक देश आता है और वह कहा जाता है भारत। भारत के 19वें एशियाई खेलों में किस रिले दौड़ के प्रारूप में हमने क्या किया, स्वर्ण पदक जीता। आप भी जानते हैं कि रिले टीम दौड़ की जब बात की जाए तो उसके लिए भी हमने क्या किया है, गोल्ड मेडल जीता है। और गोल्ड मेडल जीतने की जब बात की जाए तो ये प्रतियोगिता का जो एक आधार होता है वह किससे संबंधित देखने को मिल जाता है। आ? अच्छा अच्छा, अमित वर्मा कह रहे हैं आवाज़ इस चैनल पर प्रॉब्लम है, बाकी सब मस्त है। बताएं कोई समस्या है क्या? हेलो, आवाज़ को लेकर के कोई समस्या है? हमारी आवाज़ या नहीं जा रही है आप तक? हेलो हेलो, हमारी आवाज़ जा रही है कि नहीं जा रही है, बताएं जी। आवाज़ की जब बात की जाए तो आवाज़ जा रही है कि नहीं जा रही है? कोई समस्या है क्या? कम आती है तो फिर तो ये गलत बात है। आप थोड़ा सा अपने वॉल्यूम को बढ़ाइए, क्योंकि ऐसा थोड़ी ना है कि मतलब आवाज़ नहीं जाती है, आवाज़ तो पूरी तरीके से जाती है। ठीक है, चलिए यहाँ पर हम किसकी बात करें, यहाँ पर हम खास करके बात करें किसको लेकर के, आपने यहाँ पे उन्नीसवें एशियाई खेलों को लेकर के। एशियाई खेलों की जब बात की जाए तो एशियाई खेलों का संबंध हमें देखने को मिलता है। एशियाई खेलों की जब बात की जाए तो एशियाई खेलों के लिए यह नाम प्रमुख रूप से हमें देखने को मिलता है। हमने किस प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता, तो गोल्ड मेडल की जब बात की जाए तो खासा आपने सुना होगा चार लोग और 400 मीटर। क्या चार लोग 400 मीटर की जब बात की जाए तो उसमें हमने क्या किया, इस चौकड़ी में खास करके स्वर्ण पदक जीता था। ये चार लोगों की जब बात की जाए तो उनका नाम क्या था, तो एक का नाम आपने सुना था अमस जैकब। क्या नाम था, अमस जैकब की जब बात की जाए तो अमस जैकब। साथ ही साथ अगर देखा जाए तो मोहम्मद अनस, मोहम्मद अनस, मोहम्मद अनस के अलावा राजेश रमेश, क्या नाम था, मोहम्मद अनस के अलावा राजेश रमेश, और राजेश रमेश के अलावा देखा जाए तो आप कह सकते हो कि मोहम्मद अजमल, क्या नाम था, मोहम्मद अजमल। तो ये चार विशेष खिलाड़ी होते हैं। इन चार विशेष खिलाड़ियों के माध्यम से क्या किया गया, खास करके चार गुणे चार सौ मीटर का दौड़ इन्होंने क्या किया था, इस परिप्रेक्ष्य में अपना गोल्ड मेडल जीता। और गोल्ड मेडल जीत करके यह कह सकते हैं कि भारत के परिप्रेक्ष्य में इन्होंने क्या किया, हांगझो में आयोजित एशियाई गेम प्रतियोगिता में अपना गोल्ड मेडल पुख्ता किया। और गोल्ड मेडल की जब बात की जाए तो इसका संदर्भ ध्यान रखिएगा। क्या कह रहे हो, डी होगा सी होगा, कहाँ से आए हो, सी होगा तो हम क्या करें, हमारा सी नहीं होगा, हमारा डी होगा, चार गुणे चार सौ मीटर। ठीक है, तुम्हारा सी है तो अपना सी लेके बैठे रहो, हमारा डी होगा चार गुणे चार सौ मीटर। और साफ साफ चार मनी दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे हैं, इका है, एक है, दो है, तीन है, चार है, तो यहाँ से के के हम हटा दें। कौन आदमी है जो बहुत बेकार दौड़ा है, उसको कहें चलो निकलो निकलो, तीन है मनी थे, मतलब कुछ तुम लोग बोलोगे कुछ हम समझ लेंगे, हद है पूरी तरीके से। चार गुणे चार सौ मीटर में चार मनी के द्वारा दौड़ा गया था, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे की बात की जाए तो कहा जा रहा है कि 2030 में फीफा विश्व कप कितने अलग-अलग महाद्वीपों में खेला जाएगा। अगर हम बात करें तो यहाँ पर कितने महाद्वीपों में फीफा वर्ल्ड कप आपका खेला जाएगा। फीफा की जब बात की जाए तो फीफा अर्थात आप भी जानते हैं किसके रूप में, जब हम बात करते हैं फेडरेशन ऑफ फुटबॉल एसोसिएशन, अर्थात फुटबॉल के परिप्रेक्ष्य में आप कह सकते हो सबसे महत्वपूर्ण गेम माना जाता है। अच्छा, फुटबॉल से संबंधित एक हमारे यहाँ पर बड़ा महत्वपूर्ण व्यक्ति है, अगर देखा जाए तो आप कह सकते हो कि वर्ल्ड के तीसरे नंबर का व्यक्ति होता है। अगर उनकी बात की जाए तो उन्हें किस रूप में जानते हैं, तो आपने सुना होगा सुनील छेत्री। सुनील छेत्री की जब बात की जाए तो सुनील छेत्री का नाम ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये आज भारत के परिप्रेक्ष्य में कह सकते हो सबसे टॉप लेवल के खिलाड़ी माने जाते हैं और वर्ल्ड लेवल रैंकिंग की जब बात की जाए तो ये तीसरे नंबर के माने जाते हैं। जैसे हम लोग सचिन तेंदुलकर को मानते हैं ना, क्रिकेट के भगवान, हॉकी के जादूगर हम आ, मेजर ध्यानचंद को मानते हैं। आप कह सकते हो कि हमारे यहाँ पर जैसे आप लोग भाला फेंक में नीरज चोपड़ा को मानते हैं, उसी तरीके से फुटबॉल की जब बात की जाए तो फुटबॉल के लिए सुनील छेत्री का नाम ध्यान रखिएगा, क्योंकि जब नंबर ऑफ गोल की बात करते हैं तो उसके लिए इनका नाम प्रमुख देखा जाता है। अब देखा जाए तो आप भी जानते हैं कि हमारे यहाँ पर नाम दिया जाता है इंटरनेशनल, क्या कहते हैं, इंटरनेशनल पूरा नाम होता है international federation of international federation of football association, football association. तो हमारे यहाँ पर एक संस्था होती है international federation of football association, जिसको हम फीफा के रूप में जानते हैं। तो फूफा की जब बात की जाए तो ध्यान रखिएगा, फूफा का आयोजन हमारे यहाँ पर किया जाएगा। लेकिन इन फूफा की जब बात की जाए तो इन फूफा का आयोजन कितने लोकेशन में किया जाएगा, तो फूफा के बारे में ध्यान रखिएगा, ये फूफा तीन जगह पे आयोजित किए जाएंगे। कितने जगह पर? तीन की जब बात की जाए तो तीन महाद्वीपों में इनका आयोजन किया जाएगा। खासा आप समझ सकते हैं, जैसे अफ्रीका, अफ्रीका की जब बात की जाए तो एक तो अफ्रीका में आयोजित होगा, एक आपके यूरोप में आयोजित होगा। अफ्रीका, अफ्रीका के अलावा यूरोप, और यूरोप के अलावा दक्षिण, दक्षिण अमेरिका। तो इस तरीके से फूफा की जब बात की जाए तो फूफा का आयोजन तीन महाद्वीपों के अंतर्गत आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तीन महाद्वीपों की जब बात की जाए तो तीन महाद्वीपों में इसको आयोजित किया जाएगा। क्लियर? तो इस चीज को ध्यान रखिएगा, तीन महाद्वीपों में इसका आयोजन किया जाएगा, जिसमें आप क्रम से समझ सकते हो कि छह अलग-अलग देशों में क्या होगा, इसका आयोजन प्रमुख रूप से देखने मिलेगा। तो ये 2030 में आयोजित होगा, 2030 का फीफा विश्व कप। क्लियर? आगे की जब बात की जाए तो ये नाम ध्यान रखिएगा, बात की जाती है कि निम्नलिखित में से किस एक व्यक्ति ने 19वें एशियाई खेलों में पुरुषों में भाला फेंक प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता। अब इस व्यक्ति के बारे में बताने की कोई जरूरत है? आप ही लोग बताएं का का जानते हैं इनके बारे में, इनके बारे में का का आप लोग जानते हैं, इनका थोड़ा सा नाम बताएं। ठीक है, नीरज चोपड़ा, किशोर कुमार जेना, रोडरिक जनकी डीन या फिर जैकब वाडलेज। सबसे पहली बात तो ये ध्यान रखिएगा, अगर यहाँ पे बात की जाए किसका संदर्भ, तो आप भी जानते हैं भाला फेंकने के लिए एक का नाम तो फेमस है, नीरज चोपड़ा, गोल्डन बॉय। अगर इसके अलावा देखा जाए तो ये चीज ध्यान रखिएगा, इन्होंने स्वर्ण पदक जीता, पहली बात। लेकिन दूसरा नंबर भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि हमारे यहाँ पर रजत पदक की जब बात की जाए तो यह व्यक्ति होते हैं किशोर कुमार जेना। हालांकि भाला फेंक प्रतियोगिता की नीरज चोपड़ा की जब बात की जाए तो नीरज चोपड़ा कितने, तो आप भी जानते हैं अट्ठासी दशमलव आठ आठ, कितना, अट्ठासी दशमलव आठ आठ मीटर तक इन्होंने क्या किया, अपना भाला फेंका था। और इसी परिप्रेक्ष्य अगर देखा जाए तो जेना ने खास करके सतासी दशमलव पाँच चार मीटर तक क्या किया था, अपना भाला फेंका था। तो इस तरीके से दोनों व्यक्तियों ने क्या किया, यहाँ पर भाला फेंक को लेकर के कह सकते हो कि इन्होंने पदक जीता। नीरज चोपड़ा की जब बात की जाए, बिल्कुल आप सत्य कह रहे हो कि ये स्विट्जरलैंड की जब बात की जाए तो स्विट्जरलैंड के क्या होते हैं वर्तमान में आपके खास करके कह सकते हो कि ये ब्रांड एम्बेसडर भी माने जाते हैं। ठीक है, स्विट्जरलैंड के राजदूत, मतलब कह सकते हो पर्यटक राजदूत के रूप में भी नाम दिया जाता है। अब 19वें खेलों की जब बात की जाए तो नीरज चोपड़ा ने यहाँ पे क्या किया, गेम में प्रतियोगिता में अपना संदर्भ जीता। खासा आप भी कह सकते हो कि रामजीत कुमार कह रहे हैं आपका टाइम टेबल नहीं पता चल रहा है। ये भैया टाइम टेबल का बताएं, सबसे पहली बात तो ये ध्यान रखिएगा आठ बजे भी नहीं भी नहीं क्या होता है आपका करंट अफेयर होता है, और नौ बजे राती राती का होता है आपका यूपीजी के होता है, ठीक है। तो अब कोई संदेह, इसके बाद कोई संदेह बचता हो तो बताएं, ठीक है। तो भाला फेंक प्रतियोगिता में क्या हो जाता है, यहाँ पे आपके नीरज चोपड़ा के द्वारा गोल्ड जीता गया और किशोर कुमार जेना की जब बात की जाए तो उन्होंने रजत पदक जीता था, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। बाकी बात की जा रही है कि निम्नलिखित में से कौन से एक ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने स्वर्ण जीतने वाली तीरंदाजी कंपाउंड प्रतियोगिता टीम में हिस्सा नहीं थी। अच्छा, एक नाम और ध्यान रखिएगा, भूल गए, अगर यहाँ पे देखा जाए तो इनका नाम क्या होता है, आपने सुना था अन्नू रानी। तो अन्नू रानी जो अभी हमारे भारत के परिप्रेक्ष्य यूपी से संबंधित है, इन्होंने भी भाला फेंक प्रतियोगिता में क्या किया था, गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है। चलिए यहाँ पर हम बात करते हैं तीरंदाजी प्रतियोगिता में कौन सी एक ऐसी देवी होती हैं जिनका संबंध यहाँ से आपको नहीं देखने को मिलता है। कौन सी एक ऐसी देवी होती हैं जिनका संबंध यहाँ से आपको नहीं देखने को मिलता है, ठीक है। कौन सी एक ऐसी देवी होती है जो तीरंदाजी कंपाउंड प्रतियोगिता से संबंधित नहीं होती हैं? ज्योति सुरेखा बेन्नम, आदिति गोपीचंद्र या परनीत कौर या फिर दीपिका कुमारी। तो सीधे शब्दों में आप कह सकते हो यहाँ पे जो एक महिला होती है, अगर उनकी बात की जाए तो उनका नाम क्या होता है, दीपिका कुमारी। क्या नाम होता है, दीपिका कुमारी की जब बात की जाए तो दीपिका कुमारी का नाम ध्यान रखिएगा। देवेश वर्मा, चलो ठीक है, अच्छी बात है, आपका नाम नहीं लिया तो आप कम से कम इस क्लास में जुड़े हैं, हमें लगता है। तो आप इस क्लास को लाइक और साझा भी करें, ठीक है, अपने दोस्तों मित्रों के पास पहुंचाने के लिए। बाकी आप भी जानते हैं कि वो बदलेगा तकदीर मेरी, क्योंकि वो मेरा भी भगवान है। वो बदलेगा तकदीर मेरी, क्योंकि वह मेरा भी भगवान है, उसे मेरी सारी परिस्थितियाँ पता है, ठीक है। चलिए बात करते हैं दीपिका कुमारी। तो दीपिका कुमारी का नाम ध्यान रखिएगा, क्योंकि दीपिका कुमारी की जब बात की जाए तो यह इस टीम के हिस्सा नहीं थी। बाकी अगर देखा जाए तो ज्योति सुरेखा, अदिति गोपाल और परनीत कौर की जब बात की जाए तो इन सब का नाम यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। इन सब का नाम यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। खास करके यह इस प्रतियोगिता से संबंधित आपकी मानी जाती है और इस प्रतियोगिता में इन्होंने क्या किया था, गोल्ड मेडल भी जीता था। गोल्ड मेडल की जब बात की जाए तो इन्होंने क्या किया था, गोल्ड मेडल भी यहाँ पर जीता था। खासा अगर देखा जाए तो उन्होंने किसको हराया था, तो एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, यहाँ पर अगर देखा जाए तो उन्होंने दक्षिण कोरिया की टीम होती है, दक्षिण कोरिया की, तो दक्षिण कोरिया की टीम को हरा करके इन्होंने क्या किया, अपना गोल्ड मेडल पुख्ता किया था, ठीक है। आगे की बात की जाए तो एक नाम है दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पाल संधू। अगर इनकी बात की जाए तो इनका संबंध किस खेल से है? दीपिका पालुकल और हरिंदर संधू की जब बात की जाए तो इनका संबंध किससे होता है? टेनिस, क्रिकेट, स्क्वैश या फिर टेबल टेनिस।
हमारे यहाँ पर इनका संबंध किससे देखने को मिलता है? बेसिक अगर देखा जाए तो <clears throat> इस परिपेक्ष्य को नाम ध्यान रखिएगा, टेनिस, क्रिकेट, स्क्वैश या फिर टेबल टेनिस। तो संदर्भों की जब बात की जाए तो आप भी जानते हैं इन्होंने क्या किया था, इन्होंने मिश्रित युगल स्क्वैश प्रतियोगिता में अपना गोल्ड मेडल पुख्ता किया था। तो स्क्वैश टीम से संबंधित होते हैं खास करके मिश्रित युगल। तो मिश्रित युगल प्रतियोगिता की जब बात की जाए तो उन्होंने क्या किया, इसमें अपना गोल्ड मेडल जीता। और खास करके अगर इनकी बात की जाए तो उन्होंने क्या किया था, मलेशिया को हराया था। मलेशिया की जब बात की जाए तो मलेशिया को हरा करके इन्होंने क्या किया, अपना गोल्ड मेडल जीता था। तो स्क्वैश प्रतियोगिता की जब बात की जाए तो इससे संबंधित ये आपके जाने जाते हैं। ठीक है, स्क्वैश प्रतियोगिता की जब बात की जाए तो इससे इनका संबंध आपको देखने को मिल जाता है। क्लियर? ठीक है, तो स्क्वैश प्रतियोगिता से हरिंदर पाल संधू और दीपिका पल्लिकल का नाम देखने को मिल जाता है। आगे की बात आती है कि एशियाई खेल 2023 में तीरंदाजी कंपाउंड पुरुष प्रतियोगिता में भारत के किस देश के द्वारा खास करके कह सकते हो हरा करके स्वर्ण पदक जीता गया। तीरंदाजी प्रतियोगिता की जब बात की जाए तो तीरंदाजी प्रतियोगिता में भारत ने किसे हरा करके स्वर्ण पदक जीता है? ये ऑस्ट्रेलिया है, दक्षिण कोरिया है, पाकिस्तान है या फिर आपके जापान है। तीरंदाजी कंपाउंड, तीरंदाजी की जब बात की जाए तो तीरंदाजी संदर्भ को ध्यान रखिएगा। तीरंदाजी तीरंदाजी प्रतियोगिता की जब बात की जाए तो तीरंदाजी प्रतियोगिता में खासा ध्यान रखिएगा, हमने क्या किया था, दक्षिण कोरिया को हराया था। किसे? दक्षिण कोरिया की जब बात की जाए तो दक्षिण कोरिया को हराया था। दक्षिण कोरिया संदर्भ की जब बात की जाए तो यहाँ पर किसके द्वारा जीता गया, तो खासा आपने सुना होगा किसके बारे में, ओजस प्रवीण। ओजस प्रवीण, ओजस प्रवीण के अलावा अगर नाम की बात की जाए तो आपके अभिषेक वर्मा, अभिषेक वर्मा और अभिषेक वर्मा के अलावा यहीं पर देखा जाए तो प्रथमेश, प्रथमेश। तो इस तरीके से यहां पर अगर बात की जाए तो इन लोगों के द्वारा क्या किया गया था, खास करके आप कह सकते हो कि इन्होंने जो आपकी एशियाई खेल में तीरंदाजी प्रतियोगिता हुई थी कंपाउंड मतलब ग्रुप के रूप में, तो इस ग्रुप बाजी में इन्होंने क्या किया, खास करके दक्षिण कोरिया को हराया और दक्षिण कोरिया को हरा करके आप कह सकते हो कि इन्होंने क्या किया, अपना गोल्ड मेडल पुख्ता किया। खासा अगर इनकी बात की जाए तो इन सबका नाम ध्यान रखिएगा। बेसिक अगर देखा जाए तो कहा जा रहा है कि भारत का सबसे बड़ा पंप स्टोरेज अगर इसकी बात की जाए तो ये किस राज्य में आपका लॉन्च किया गया। पंप स्टोरेज की जब बात की जाए तो ये अभी हाल फिलहाल में किस एक राज्य में लॉन्च किया गया, पंजाब, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या फिर आपके हिमाचल प्रदेश। सबसे पहली बात तो ये ध्यान रखिएगा, पंप स्टोरेज का मतलब क्या है। सामान्यतः आप भी जानते हैं बिजली उत्पादन करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, बड़े-बड़े बांध बनाते हैं और उन्हीं बांधों की जब बात की जाए तो उन्हीं बांधों को आधारित करते हुए यह आपका पंप स्टोरेज स्थापित किया गया है। खासा अगर देखा जाए तो झुट्ठऊ के प्रदेश में, अब तो भाई उन्हें झुट्ठा घोषित कर दिया जाना चाहिए क्योंकि केबीसी में प्रश्न पूछा जा चुका, बताओ अब भाई किसी ने एडिट किया था या क्या था, लेकिन बिल्कुल सत्य था कि कौन से राज्य के ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो अपनी घोषणाओं के लिए प्रसिद्ध है लेकिन पूरा नहीं करते हैं, झूठा मुख्यमंत्री बोल दिया जाता है। तो मध्य प्रदेश के शिवराज सिंह चौहान, केबीसी में क्वेश्चन पूछा गया, बताओ इतना बड़े लेवल का संस्थान और उसमें क्वेश्चन पूछा गया, कितनी बेइज्जती वाली बात है। बहरहाल तो मध्य प्रदेश में ध्यान रखिएगा, झूठा प्रधानमंत्री के राज्य की जब बात की जाए तो वहां पे यह पंप स्टोरेज की बात की गई है। खासा अगर देखा जाए तो कहां पर, तो एक नाम पड़ता है नीमच जिला। नीमच जिले की जब बात की जाए तो नीमच जिला के अंतर्गत एक लोकेशन पड़ता है खेमका ब्लॉक। तो इसी खेमका ब्लॉक में क्या किया गया, इसको रखा गया, मतलब कह सकते हो यहीं पर इसकी आधारशिला रखी गई है। अब अगर देखा जाए तो आधारशिला के परिप्रेक्ष्य में ध्यान रखिएगा, ये करेगा क्या, तो 1440 मेगावाट, कितना, 1440 मेगावाट बिजली को एक साथ यहां पर क्या करेगा, आधारित करके रख पाएगा। और बेसिक अगर देखा जाए तो करीब करीब साढ़े सात घंटे, करीब करीब साढ़े सात घंटे तक क्या करेगा, यह इस भंडारण को रख पाएगा। और आगे इसे बढ़ा करके क्या करना है, 11 गीगावाट करना है, ठीक है। तो अभी शुरुआत होगा 1440 मेगावाट से, लेकिन आगे बढ़ा करके क्या किया जाएगा, खास करके इसको 11 गीगावाट से बढ़ा करके आगे बढ़ा करके क्या किया जाएगा, 1920 मेगावाट तक विस्तारित किया जाएगा। तो 1920 मेगावाट तक क्या किया जाएगा, इसको विस्तारित किया जाएगा। तो इस तरीके से आप कह सकते हो इसमें एक बड़ा प्रोजेक्ट है। और प्रोजेक्ट की जब बात की जाए तो करीब करीब 11,500 करोड़ रुपए खर्च भी होंगे। ऐसा नहीं है कि इसे फ्री में हो जाएगा, 11,500 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। और बताया जा रहा है कि इसको अगर बनाया जाएगा तो खासा ध्यान रखिएगा, ये अड़तालीस सौ, अड़तालीस सौ की जब बात की जाए, 4800 नौकरियों को भी क्या करेगा, ये पूरी तरीके से यहाँ पर जनरेट करेगा। तो इस पहलू की जब बात की जाए तो इस पहलू को ध्यान रखिएगा। बात की जा रही है कि इसमें पूरा पूरा जब खर्च वगैरह हो जाएगा और सारी चीज़ें हो जाएंगी तो इसको 30 महीने के बीच में पूरा भी करना है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। कहा जा रहा है कि सागर परिक्रमा अगर इसकी बात की जाए तो डैश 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 केंद्रीय मंत्री श्री पुरुषोत्तम रूपाला के द्वारा 7 से लेकर के 9 अक्टूबर 2023 को तमिलनाडु और पुडुचेरी में लॉन्च किया गया। तो इसकी जो संकल्पना होती है वह देखने को मिलता है। हमारे यहाँ पर केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला के माध्यम से 7 से लेकर के 9 अक्टूबर के बीच में सागर परिक्रमा को लॉन्च किया गया। अब इस सागर परिक्रमा की जब बात की जाए तो इसका संबंध किससे होता है, तो सागर परिक्रमा के बारे में ध्यान रखिएगा, ये पुरुषोत्तम रूपाला के माध्यम से चालू किया गया। खासा अगर देखा जाए तो इसका कौन सा चरण होता है, तो इसका जो चरण होता है वो होता है आपके कह सकते हो कि नौवें नंबर का। किस नंबर का? नौवें नंबर का चरण ये आपको देखने को मिलता है। खासा अगर देखा जाए तो ये कौन से मंत्री हैं, तो आप भी जानते हैं वर्तमान में हमारे पशुपालन और डेयरी मंत्रालय की जब बात की जाए तो उसके रूप में इनका नाम देख मिलता है, पशुपालन और डेयरी, इवन आप कह सकते हो कि जो मत्स्य पालन है। तो मछली मंत्री की जब बात की जाए तो मछली पशु और डेयरी पालन के मंत्री पुरुषोत्तम संबंधित होते हैं। और इस परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो इन्होंने इसको कहाँ से लॉन्च किया, तो ये तमिलनाडु की जब बात की जाए तो तमिलनाडु से इन्होंने इसको लॉन्च किया। खासा यहाँ पे एक जिला पड़ता है रामानाडा जिला, ठीक है, तो रामानाडा जिला की जब बात की जाए तो रामानाडा जिला से इसको लॉन्च किया गया। जिसके परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो आप कह सकते हो कि इसमें इसमें अगर देखा जाए तो इसके अंतर्गत होगा क्या, तो इसका एक संदर्भ है कि हमारे यहाँ पर ये जो सागर परिक्रमा है वो ये है कि एक आउटरीच कार्यक्रम है। आउटरीच कार्यक्रम की जब बात की जाए तो आउटरीच कार्यक्रम को लेकर के आप कह सकते हो कि इसका संबंध है कि जितने भी हमारे समुद्र तट क्षेत्र में मछुआरा है, मतलब ये जो लोकेशन है यहाँ पर जितने भी आपके मछुआरा हैं उन मछुआरों तक क्या करना है, हमें अपना एक मछुआरा जो समुदाय है उन तक अपनी क्या करनी है, पहुंच सुनिश्चित करनी है, ठीक है। तो जितने भी आपके समुद्री क्षेत्र में मछुआरा समुदाय होता है वहां तक अपनी पहुंच को सुनिश्चित करना है। और पहुंच सुनिश्चित करने का मतलब आप कह सकते हो क्या, पहुंच सुनिश्चित करने का मतलब आप कह सकते हो कि जो उनसे संबंधित मुद्दे हैं या जो उनको समुद्र में कार्य करने की शैली है या जो उनकी ज़रूरतें हैं, उन सब चीज़ों को क्या किया जाए, समझा जाए। और सीधे शब्दों में अगर कहा जाए तो सरकार के परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए तो सरकार से संबंधित जितनी भी सरकारी योजनाएं हैं उनको इनको बताया जाए। और साथ ही साथ अगर कोई योजना सरकार इनके लिए चलाती है तो उसे बताएं, और नहीं चलाती है तो इनको इनके संबंध की विशेषताओं को क्या किया जाए, सरकार को बताया जाए, ताकि सरकार क्या करे, उनके हित के लिए कुछ विशेष कार्य करे। मतलब सीधे शब्दों में कहा जाए तो सरकार की योजनाओं को इनको बताना और इनके दुखों को सरकार को बताना, ताकि इनके सरकार और इनके बीच में क्या हो, एक कनेक्शन स्थापित हो। जो हमारे यहाँ पर समुद्री क्षेत्र में मछुआरे होते हैं उनके लिए ये सागर परिक्रमा चालू किया गया। फेज नौ सही तो है भाई, देखो दस नंबर किसे बोलते हैं, दस नंबर तो यही होता है, और दस के आगे एक लगता है तो ये ग्यारह हो जाता है, इतनी अंग्रेजी हमारी सही है। और दस के पहले अगर लगता है तो इसे हम नौ कहते हैं, ठीक है, तो सही है, नौ नंबर का ये आपको देख मिलता है, ठीक है। आधारित करते हुए अगर देखा जाए तो एक नाम ध्यान रखिएगा किसको लेकर के जब हम बात करते हैं एटो जीरो आसियान शिखर सम्मेलन। खास अगर देखा जाए तो डैश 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 के उप प्रधानमंत्री ने एटो जीरो आसियान शिखर सम्मेलन में I R E D A का मंडप उद्घाटित किया। हे भगवान, कितना मंडप बनाया जाएगा, ये पे कितना क्वेश्चन आ जाएगा। अभी तो आपने देखा था किसके बारे में, मंडपम के बारे में। मंडपम ये कहाँ से संबंधित है, तो ये आपके नई दिल्ली में देखने मिलता है, ठीक है। तो नई दिल्ली का मंडपम तो हमने सुना था, चलो अच्छी बात है, इतना न्यूज वालों ने दिखाया कि याद हो गया। एक तो हमारे यहाँ पे बनाया गया था जिसका नाम था रुद्राक्ष। रुद्राक्ष आप भी जानते ही आपके बनारस में, चलो यह थोड़ा बहुत था, एक ठो था तो आना याद हो गया। अब ऐसे अगर जो पचास ठो बनाएंगे तो, तो भैया खत्म हो गया, ठीक है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो इसका संबंध किससे होगा, यहाँ पे होगा इरडा के मंडप को तैयार किया गया, और इस मंडप की जब बात की जाए तो इस मंडप का संदर्भ हमें देखने को मिल जाता है। तो किस व्यक्ति के द्वारा इसको क्या किया गया, लॉन्च किया गया। तो लॉन्च करने की जब बात की जाए तो ये ध्यान रखिएगा मलेशिया के उप प्रधानमंत्री हैं। क्या है, मलेशिया के उप प्रधानमंत्री हैं, जिनका नाम है दातुक सेरी, क्या बोलते हैं? इनके नाम की बात की जाए तो उनका नाम है दातुक सेरी फदियल्लाह यूसुफ। तो दातुक सेरी फदिल्लाह यूसुफ की जब बात की जाए तो इनके माध्यम से क्या किया गया, इसका उद्घाटन किया गया। बेसिक अगर देखा जाए तो ये कहाँ पर आयोजित किया जा रहा है, तो ये आयोजित किया जा रहा है आपके मलेशिया के कुआलालंपुर में। कुआलालंपुर की जब बात की जाए तो वहां पर इस सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। एटो जीरो, एटो जीरो की जब बात की जाए तो आप कह सकते हो एक्सेलरेशन, क्या कहते हैं, एक्सेलरेशन टू नेट जीरो, क्या कहते हैं, एक्सेलरेशन टू नेट जीरो, अर्थात जिसको एटो जीरो के रूप में जानते हैं। तो एटो जीरो की जो संकल्पना है वो है कि एक्सेलरेशन टू नेट जीरो, अर्थात सीधे शब्दों में आप कह सकते हो कि हमारे यहाँ पर जब हम विशेष प्रकार की जैसे नवीकरणीय ऊर्जा की बात करें या अनवीकरणीय ऊर्जा की बात करें तो नवीकरणीय ऊर्जा के जितने भी हमारे स्रोत हैं, जैसे सौर ऊर्जा है, पवन ऊर्जा है, इन सब चीज़ों को लेकर के इरडा की जब बात की जाए तो इरडा मंडप का उद्घाटन किया गया, जिसके माध्यम से आसियान संबंध में हम लोग क्या करेंगे, ऐसी चीज़ों को क्या करेंगे, आगे बढ़ावा देंगे। हरित हरित व्यवस्था की जब बात की जाए जिसमें आप कह सकते हो कि जैसे ग्रीन हाइड्रोजन हो गया, या आप कह सकते हो कि जैसे हाइड्रोजन के अलावा आप कह सकते हो कि हरित ऊर्जा की बात हो गई या सौर ऊर्जा की बात हो गई, तो ऐसे चार चीज़ों के ऊपर क्या होगी, इसमें पूरी तरीके से चर्चा करी जाएगी। तो ये आपके मलेशिया कुआलालंपुर में क्या किया गया, इस खास करके आप कह सकते हो एटो जीरो आसियान सम्मेलन के परिप्रेक्ष्य में इरडा मंडप का उद्घाटन किया गया था। ठीक है, आगे की जब बात की जाए तो एक नाम ध्यान रखिएगा, मुख्यमंत्री श्री कॉनराड संगमा। अगर इनकी बात की जाए तो उन्होंने किस एक स्थान पे सीआरपीएफ महिला बाइक अभियान यशस्विनी को हरी झंडी दिखाई। कॉनराड संगमा की जब बात की जाए तो ये एक प्रदेश के मुख्यमंत्री होते हैं और इनके माध्यम से क्या किया गया, इनके माध्यम से महिला बाइक अभियान जिसको हम यशस्विनी के रूप में जानते हैं, इसको हरी झंडी दिखाई गई। वैसे अभी आपने सुना होगा यूपी सरकार ने भी, यूपी सरकार में जो महिला होती है, महिला बीट, महिला बीट आप भी जानते हैं, खास करके जैसे आपने सुना भी होगा किसके बारे में, जब हमारे यहाँ पे बोला जाता है मेरा सैया थानेदार चलावे जिप्सी, तो जिप्सी अभी तक केवल पुरुष चला रहे थे, तो महिलाओं को ये बात काफ़ी बुरी लगी और उसके ऊपर कई सारे रील बनाए गए। तो अब हमारे यहाँ पर महिलाएं भी क्या करती हैं, बाइक चलाती हैं। तो ऐसी महिला जो बाइक चलाती हैं, जो खास करके कह सकते हो कि विभिन्न प्रकार के मुद्दों को लेकर के अलग अलग तरीके से गश्त लगाती हैं, तो उन्हें अभी नाम दिया गया है शक्ति दीदी। तो ध्यान रखिएगा, अब किसी की पत्नी खास करके अगर पुलिसकर्मी होगी तो वह भी संबंधित गाने के ऊपर रील तैयार कर ले, क्योंकि अब आपको क्या बनाना पड़ेगा, मेरी पत्नी थानेदार चलावे स्कूटी, इस पहलू को लेकर के आप इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। मेरी पत्नी थानेदार चलावे स्कूटी, या फिर यहाँ पे आप कह सकते हो मेरी पत्नी शक्ति दीदी चलावे स्कूटी, बनी नहीं रहा है, लय को बैठाना पड़ेगा। लेकिन फिर भी हम गायक से कहेंगे, हम गाने वाले व्यक्तियों से कहेंगे, जो गाना बनाने वाले व्यक्ति हैं वह इस पर भी थोड़ा सा विचार करें, क्योंकि थानेदार की संकल्पना और जिप्सी की संकल्पना अलग हो चुकी है। अब हमारी महिलाएं भी आगे बढ़ चुकी हैं और वो क्या करती हैं, स्कूटी बाइक वगैरह चलाती हैं। तो उनके लिए भी कुछ ऐसे सानिध्य को स्थापित किया जाए, क्योंकि बहुत सारे क्रम में आपने देखा होगा बहुत सारी पत्नियां, बहुत सारी पत्नियां जो आज पुलिस की नौकरी करती हैं, उनके लिए हम क्या बनाएं, हमारे लिए भी एक गाने की ज़रूरत है। हमारा अधिकार हमें चाहिए, क्योंकि हमें भी लील बनाना है, लील बनाने के लिए एक गाने की ज़रूरत है। चलिए, कॉनराड संगमा की जब बात की जाए तो मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा के द्वारा यह पहलू आपका लॉन्च किया गया, जहां पे सीआरपीएफ महिला बटालियन की जब बात की जाए तो उनके लिए एसएसवी की बात की गई है। बेसिक अगर देखा जाए तो ये कहाँ से चालू किया गया, तो ये ध्यान रखिएगा आपके शिलोंग की जब बात की जाए, आपने कई बार सुना होगा जब हम बात करते हैं असम के बारे में तो असम के मुख्यमंत्री होते हैं खास करके कॉनराड संगमा। अगर इनकी बात की जाए तो उन्होंने क्या किया, सीआरपीएफ महिला क्या करते हैं, सीआरपीएफ महिला बटालियन की जब बात की जाए तो इस महिला बाइक अभियान को, यशस्विनी को यहाँ पे क्या किया इन्होंने खास करके अभियान को हिस्सा दिया। शिलांग मेघालय से संबंधित, माफी चाहते हैं, मेघालय की जब बात की जाए तो मेघालय से इसका संबंध आपको देख मिलता है, ठीक है। मेघालय की जब बात की जाए तो मेघालय के मुख्यमंत्री होते हैं खास करके मेघालय के मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा। तो मेघालय के मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा की जब बात की जाए तो उनका संबंध होता है, इन्होंने क्या किया, इन्होंने इसको हरी झंडी दिखाई। और हरी झंडी की जब बात की जाए तो ये क्या होता है, यह एक cross country cross country bike अभियान होता है। क्या? क्रॉस कंट्री बाइक अभियान के रूप में जाना जाता है। क्रॉस कंट्री मतलब आप कह सकते हो कि देश के बाहर, और देश के बाहर की जब बात की जाए तो आप कह सकते हो कि इसको आयोजित किया जा रहा है सीआरपीएफ के माध्यम से। और सीआरपीएफ के अलावा अगर देखा जाए तो सीआरपीएफ के साथ ही साथ जो हमारे यहाँ पर महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, तो इन दोनों के सहयोग से क्या किया जा रहा है, हमारे यहाँ पर नारी शक्ति को लेकर के क्या है, नारी शक्ति की जब बात की जाए तो नारी शक्ति को बढ़ावा देने के लिए क्या किया गया है, इसको आयोजित किया गया है। जिसमें आप कह सकते हो कि ये जो महिला की टीमें होंगी वो कहाँ कहाँ पे जाएंगी, तो खासा आप देखा जाए तो ये जैसे जम्मू कश्मीर का जो श्रीनगर का लोकेशन है वहाँ पर विजिट करेंगी, साथ ही साथ श्रीनगर से कन्याकुमारी जाएंगी, श्रीनगर श्रीनगर के साथ ही साथ ये कन्याकुमारी जाएंगे। और कन्याकुमारी के परिप्रेक्ष्य अगर देखा जाए तो इस परिप्रेक्ष्य में ये लोग क्या करेंगे, खासा 31 अक्टूबर की जब बात की जाए तो 31 अक्टूबर को ये लोग कहाँ पहुंचेंगे, तो ये गुजरात में पहुंचेंगे। गुजरात जहां सरदार वल्लभ भाई पटेल की बात की जाती है और जहां पे आपने सुना होगा एकता नगर, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो जयंती होती है इकतीस अक्टूबर, वहां पर ये लोग एक साथ हो जाएंगे। तो खासा आप कह सकते हो कि नारी जश्न को मनाने के लिए अगर इनकी बात की जाए तो लोग श्रीराम कन्याकुमारी तक विजिट करेंगे और अंततः क्या होगा, गुजरात जाएंगे। तो मतलब पूरे भारत का ये क्या करेंगे, चक्कर लगाएंगे और सीधे शब्दों में आप कह सकते हो कि नारी शक्ति को लोगों को दर्शाएंगे। बेसिक अगर देखा जाए तो एक नाम होता है कि विश्व सेरिबेल पाली दिवस। अगर इसकी बात की जाए तो विश्व सेरिबेल पॉलिसी दिवस की जब बात की जाए तो ये 2023 में आपका आयोजित किया गया, लेकिन इसकी जब बात की जाए तो इसके थीम को क्या रखा गया। सबसे पहली बात तो ये ध्यान रखिएगा, अगर इसके दिवस की बात की जाए तो इसका दिवस कब आयोजित किया जाता है, तो ये हमारे यहाँ पर ध्यान रखिएगा 6 अक्टूबर। क्या होता है, 6 अक्टूबर की जब बात की जाए तो 6 अक्टूबर को यह दिवस आपका आयोजित किया जाता है। सेरिब्रल पाल्सी की जब बात की जाए तो इसके बारे में आपने सदैव सुना होगा। अगर इसकी बात की जाए तो इसका जो संबंध होता है, अगर देखा जाए तो इसका जो हमने थीम रखा है वह किसके रूप में रखा है, तो वो रखा है टुगेदर स्ट्रॉन्गर। क्या बोलते हैं, टुगेदर स्ट्रॉन्गर की जब बात की जाए तो यह इसके संबंध में आपकी थीम देखने को मिल जाती है। ठीक है, विश्व सेरेब्रल पॉलिसी दिवस के रूप में बेसिक अगर देखा जाए तो इसका थीम हमने क्या रखा, इसका थीम रखा टुगेदर स्ट्रॉन्गर। ठीक है, बेसिक अगर देखा जाए तो नाम ध्यान रखिएगा, एक बिंदु आता है कि द्विमासिक मौद्रिक नीति ये हमारे यहाँ पर अभी घोषित की गई 2023-24 के लिए। अब द्विमासिक मौद्रिक नीति को घोषित किया गया जिसके अंतर्गत रेपो दर तय आपकी दी गई और इसकी जब बात की जाए तो ये किससे संबंधित होता है, तो यह हमें देख मिलता है छः परसेंट के रूप में या फिर आपके छः दशमलव दो पाँच परसेंट के रूप में, छः दशमलव पाँच परसेंट के रूप में या फिर आपके छः दशमलव सात पाँच परसेंट के रूप में। एक्चुअली आप भी जानते हैं कि हमारे यहाँ पर जो एक संस्था है आरबीआई, तो आरबीआई रेगुलेटिंग एजेंसी के रूप में जानी जाती है। तो इसी परिप्रेक्ष्य में क्या करती है, यह विभिन्न प्रकार के दर वगैरह को सुनिश्चित करती है ताकि हमारे यहाँ पर जो बैंकिंग व्यवस्था हो वो पूरी तरीके से सुनिश्चित हो। बेसिक अगर देखा जाए तो वर्तमान आप भी जानते हैं एक व्यक्ति था जिसका नाम था हिल्टन एंड यंग। तो हिल्टन यंग कमेटी की जब बात की जाए तो 1934 के आधार पर क्या किया गया, इसकी स्थापना करी गई। खासा आप भी जानते हैं इसका मुख्यालय आपको कहाँ पर, मुंबई में देखने मिलता है। और शक्तिकांत दास का नाम ध्यान रखिएगा, शक्तिकांत दास क्या है, इसके वर्तमान में गवर्नर हो जाते हैं। अब पहलू की जब बात की जाए तो पहलू के लेकर के यहाँ पर जो वैल्यू होता है वो कितना होता है, तो 6.5 ध्यान रखिएगा, 6.5 अभी क्या किया गया, इस दर को वर्तमान रेपो दर को इसी आधार पर रखा गया है, क्योंकि हम कह सकते हैं पिछला दर भी क्या था, पिछला दर भी 6.5 ही था, लेकिन अभी हमने क्या कहा, इस दर को इसी तरीके से आप कह सकते हो यथास्थिति बरकरार रखा, मतलब जस के तस हमने इस दर को कोई परिवर्तन करने का कोई आधार नहीं रखा। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा, कब के लिए, 2023-24 के लिए। वैसे ध्यान रखिएगा अगर यहाँ पे देखा जाए तो अगले संदर्भ में जो हमारी जीडीपी की वृद्धि दर सुनिश्चित की गई है वह कितना है, तो 6.65 प्रेडिक्ट की गई है। तो जीडीपी की जो अगली वृद्धि की बात की गई है वो कितना है, वह 2024-25 के लिए ये रखा गया है कि आने वाले वर्ष में क्या होगा, हमारी जीडीपी 6.6% के रूप में आपकी वृद्धि होगी। ठीक है, आगे की बात की जाए तो एक नाम होता है कि भारत सरकार के माध्यम से राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड की स्थापना की जा रही है। अब देखा जाए तो कौन सा मंत्रालय इसके संचालन के लिए पूरी तरीके से कार्य करेगा। एक्चुअली आप भी जानते हैं मसाला फसल के रूप में हल्दी का हम लोग क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। अभी हाल फिलहाल में हमारे खास करके कह सकते हो कि प्रधानमंत्री जी के द्वारा इसके बारे में घोषणा करी गई है। तो केंद्र सरकार ने अभी क्या कहा है, खास करके हल्दी किसानों को ध्यान में रखते हुए खास करके एक हल्दी बोर्ड की स्थापना की बात की है। तो हल्दी बोर्ड की जब बात की जाए तो ये किसके अंतर्गत कार्य करेगा, तो खासा ध्यान रखिएगा। अभी हमारे यहाँ पर देखा जाए तो एक मंत्रालय होता है जिसको हम कहते हैं वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय। क्या कहते हैं, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय की जब बात की जाए तो उसके माध्यम से एक हल्दी बोर्ड की स्थापना करी जाएगी। अच्छा, इसकी ज़रूरत क्यों थी? इसकी ज़रूरत इस कारण से थी क्योंकि आज अगर हम बात करते हैं भारत के बारे में तो ध्यान रखिएगा भारत विश्व में सर्वाधिक मात्रा में क्या करता है, हल्दी का उत्पादन करता है। तो इस हल्दी के उत्पादन के साथ ही साथ इसको क्या करना, अन्य देशों तक भेजना, तो इस परिप्रेक्ष्य में इसका नाम देख मिलता है। सबसे पहली बात तो ध्यान रखिएगा, महाराष्ट्र की जब बात की जाए तो महाराष्ट्र आज सबसे ज़्यादा हल्दी का उत्पादन करता है। महाराष्ट्र के अलावा अगर देखा जाए तो तेलंगाना का नाम ध्यान रखा जो सबसे ज़्यादा मात्रा में हल्दी का उत्पादन रखता है। बेसिक अगर देखा जाए तो भारत की अवस्थिति जैसा कि हमने बताया विश्व में सबसे ज़्यादा आपकी वैल्यू देख मिलती है। तो विश्व के कुल हल्दी उत्पादन में करीब करीब बासठ परसेंट हिस्सेदारी, मतलब कायदे का होता है करीब करीब बासठ परसेंट हिस्सेदारी की जब बात की जाए तो ये भारत के परिप्रेक्ष्य में देख मिलता है। खासा अगर देखा जाए तो हल्दी के बारे में आप भी जानते हैं, इसको हम मसाला फसलों के रूप में जानते हैं, मसाला फसल के रूप में जानते हैं। खासा आपने सुना होगा एक पौधा होता है कारकुमा। कारकुमा पौधे की जब बात की जाए तो कारकुमा नाम का जो पौधा होता है, अगर इसकी बात की जाए तो कारकुमा लोंगा इसे नाम दिया जाता है और इसके जड़ से ये प्राप्त होता है। ठीक है, ये जड़ से प्राप्त होता है। खासा अगर देखा जाए तो ये आप भी जानते हैं कि जैसे अदरक नहीं होती, अदरक भी आपके जड़ में प्राप्त होती है, तो उसी तरीके से इसका नाम देख मिलता है। अगर इसकी बात की जाए तो इसका इस्तेमाल हम लोग क्या करते हैं, रंग परिवर्तित करने में करते हैं। खासा आपने देखा होगा येलो कलर के परिप्रेक्ष्य में नाम देख मिलता है। और साथ ही साथ अगर देखा जाए तो इससे थोड़ा सा हमारे सब्जी वगैरह में टेस्ट भी आपको देखने को मिलता है। खासा एक बिंदु को ध्यान रखिएगा, इसमें एक तत्व पाया जाता है जिसको हम कहते हैं करक्यूमिन। करक्यूमिन करक्यूमिन तत्व की जब बात की जाए तो ये इसमें पाया जाता है। और इसकी जब बात की जाए तो ये सदैव क्या होता है, खास करके सूजन, सूजन को कम करने का काम करता है। तभी आपने देखा होगा जब आपके पिताजी लठ बजा देते थे तो मम्मा क्या करती थी, गर्म दूध में हल्दी मिला के आपको दे देती थी। इवन कई बार आपने देखा होगा जब आपको चोट वगैरह लग जाता है तो हल्दी और प्याज का लेप बना करके आपको रख दिया जाता है। तो परिपेक्ष की जब बात की जाए तो करक्यूमिन जो होता है वो सूजन को कम करने का काम करता है और इसी कारण से हल्दी का कलर जो होता है वो पीले कलर का भी होता है। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, खास करके अगर देखा जाए तो ये कौन सी फसल होती है, तो कई बार विज्ञान में पूछा जाता है, ये तना वाली फसल है। भले ये जड़ से पाई जाती है लेकिन ध्यान रखिएगा ये तना वाली फसल होती है। तभी आपने सुना होगा कि हद कर दी आपने। तो हल्दी का संदर्भ होता है तना वाली फसलों के रूप में। तो अभी हमारे यहाँ पर एक नया बोर्ड स्थापित किया गया, जो हमारे यहाँ पर जो उत्पादित करने वाले संघ होते हैं उनकी बड़ी लंबे समय से डिमांड थी। खासा अगर देखा जाए तो इस परिप्रेक्ष्य में जब हम बात करते हैं विश्व का बासठ परसेंट अगर देखा जाए तो इसका नाम प्रमुख रूप से, ठीक है। आगे की बात की जाए तो कहा जा रहा है कि सातवें नंबर की भारत और ईयू साइबर वार्ता किस एक स्थान पर आपकी आयोजित की गई है। ईयू का संदर्भ ध्यान रखिएगा, ईयू मतलब आप कह सकते हो कि हमारे यहाँ पर जिसको हम यूरोपीय यूनियन के रूप में जानते हैं, ठीक है। अगर इसकी बात की जाए तो इसका संदर्भ देखने को मिलता है, ठीक है। अनुज राठौर हल्दी वाला दूध वाइफ लेके आती है, हाँ हाँ बिल्कुल, अपने नैहरे से भर के एक ठो गिलासा लेके आती है, एकदम काबिल हो ना। अरे पहले पढ़ ही लो, नौकरी पा जाओ, नहीं तो वही जो पत्नी वाला बाप है ना, अमरीश पुरुष कम ना है, जब भी दुआरे पाएगा तुम्हारे उसके बाद पूछेगा क्या करते हो, बेरोजगार हो, बक बकलोल कहीं का, तुमसे शादी करेंगे, हमें चाहिए सरकारी दूल्हा। तो जब तक नौकरी नहीं मिलेगा ना, वही दूध पिलाने वाली जो महिला होगी उसका बपवे तुम्हें खदेड़ देगा। तो के लिए परेशान ना हो, मिलेगा, बाप भी मिलेगा, पत्नी भी मिलेगी, लेकिन कब मिलेगी? जब ब्याह हो जाएगा, सरकारी नौकरी तब मिलेगी, ठीक है। तो पहले से परेशान ना हो, पहले हल्दी वाला दूध पी एक सपना देख रहे हो, अरे पहले कलम चलाए लो, कलम तूरे एक ताकत देखो, सीधी सी बात, एठो नौकरी पाओ, माई बाप का सपना साकार करो, तब फिर बीवी और दूध के बारे में सपना देखे। भारत और ईयू साइबर की जब बात की जाए तो इसका नाम प्रमुख रूप से देखने मिलता है, ठीक है। <clears throat> अगर इस पहलू की बात की जाए तो इसका संबंध हमें देखने को मिलता है नई दिल्ली, मुंबई, लंदन या फिर आपके ब्रुसेल। बेसिक अगर देखा जाए तो इसका संबंध प्रमुख रूप से देखने को मिलता है। तो ये कहाँ से आपका आयोजित किया गया, तो ये ध्यान रखिएगा। अभी हमारे यहाँ पर आपने ब्रुसेल के बारे में सुना होगा, ब्रुसेल में इसका आयोजन किया गया था, जहाँ पे सीधे शब्दों में बात की गई कि भाई देखो आज हमारी साइबर नीति क्या है, तो साइबर अपराध चूंकि बढ़ते जा रहे हैं तो साइबर नीति को कैसे हमें आगे बढ़ाना है उसकी हमने बात की, और साइबर नीति के साथ हमारी आने वाले समय की क्या-क्या रणनीति रहने वाली है उसके ऊपर हमने क्या किया, चर्चा किया। और साथ ही साथ जो हमारी जैसे भारत है, यूरोपीय यूनियन है, तो उनके आपस के आचार विचार क्या हैं उनके बारे में यहाँ पर बात की गई। मतलब आप कह सकते हो कि साइबर संवाद तंत्र की जब बात की जाए तो साइबर संवाद तंत्र के बारे में भी क्या किया गया, यहाँ पे चर्चा किया गया कि कैसे हम अपने साइबर सिक्योरिटी को पूरी तरीके से बढ़ा सकते हैं, तो इस चीज़ को भी यहाँ पे नाम रखा गया। और सबसे पहली बात यहाँ पर देखा जाए तो जैसे साइबर स्पेस वगैरह की बात की जाती है तो इसके बारे में भी क्या किया गया, पूरी तरीके से एक स्वस्थ चर्चा करी गई। तो सीधे शब्दों में आप कह सकते हो कि हमारे यहाँ पर भारत और यूरोपीय यूनियन की जब बात की जाए तो उसके लिए यह नाम आपको देखने को मिल जाता है। क्लियर। आगे की जब बात की जाए तो एक नाम ध्यान रखिएगा किसके बारे में, यह नाम आपको देखने मिलता है हमारे यहाँ पर कि एक बिंदु आता है और वो होता है कि रुपए पर आधारित यूएई ने एक नई भुगतान कार्ड प्रणाली को क्या किया है, प्राथमिक रूप से चालू किया है। अब अगर देखा जाए तो इसका पूरा पूरा उद्देश्य हमें देखने को मिलता है। अर्थात यूएई की जब बात की जाए, जिसको हम यूनाइटेड स्टेट अमीरात के रूप में जानते हैं, तो यूनाइटेड अरब अमीरात की जब बात की जाए तो उसके माध्यम से यह पहलू चालू किया गया। क्या बोलते हैं, यूनाइटेड अमीर अर्थात संयुक्त अरब अमीरात। संयुक्त अरब अमीरात की जब बात की जाए तो संयुक्त अरब अमीरात के माध्यम से यह पहलू आपका चालू किया गया, रुपे कार्ड के ऊपर आधारित। सामान्यतः आप भी जानते हैं कि हमारे यहाँ पर अगर हम वर्तमान में बात करें तो जो व्यापारिक मंत्री हैं, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री हैं, जिनका नाम है पीयूष गोयल। तो पीयूष गोयल के माध्यम से अगर देखा जाए, चूंकि पीयूष गोयल अभी दो दिवस की यात्रा पर यहाँ पर गए थे, तो इस परिप्रेक्ष्य में इन्होंने क्या कहा, इन्होंने यहाँ पर एक विशेष व्यवस्था को चालू किया। खासा अगर देखा जाए तो इस परिप्रेक्ष्य में किसका संबंध होता है, तो इसका सीधा जो संबंध था वो ये था कि आप भी जानते हैं कि हमारे भारत का कार्ड कौन सा है, हमारे भारत का कार्ड है रुपे डेबिट कार्ड। लेकिन वर्ल्ड लेवल की जब बात की जाए तो वर्ल्ड लेवल पे आपने वीजा और मास्टर कार्ड को सुना होगा। तो हमने क्या कहा है कि वर्ल्ड लेवल पे जितने भी हमारे कार्ड होते हैं, चाहे वो वीजा हो चाहे मास्टर कार्ड हो, उसके साथ हमें क्या करना है, अपने प्रतिद्वंदी के रूप में उनके साथ कार्य करना है। तो इसीलिए हमने अपने रुपे कार्ड को क्या किया, यहाँ पर कह सकते हो कि व्यवस्थित किया। तो पहलू को लेकर के रुपे और वीजा मास्टर कार्ड की जब बात की जाए तो उनके बीच में एक संबंध स्थापित करने के लिए, खास करके उनको क्रैक करने के लिए यह व्यवस्था हमने तय करी है। ठीक है, आगे की बात की जाए तो कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस एक व्यक्ति को अभी जलवायु परिवर्तन के परिप्रेक्ष्य में स्पोंजा पुरस्कार 2023 दिया गया। हमारे यहाँ पर स्पोंजा पुरस्कार की जब बात की जाए तो यह अभी हाल फिलहाल में दिया गया। बेसिक अगर देखा जाए तो इसका नाम प्रमुख रूप से देखने को मिल जाता है। हाँ, यूपीआई से होता है, ये तो अच्छी बात है। ठीक है, यूपीआई की जब बात की जाए तो यूपीआई का संदर्भ इसी से होता है। क्या बात है माही मिश्रा, गजब गुरुजी गजब, गजब हम नहीं हैं, गजब आप लोग हैं। ठीक है, रुचि यादव, अच्छा, दित्या मिश्रा, ठीक है, राहुल। चलो यहाँ पर हम किसकी बात करें, जलवायु परिवर्तन के क्षेत्र में स्पंजा पुरस्कार। स्पंजा पुरस्कार की जब बात की जाए तो ये किसे दिया गया, तो अभी हाल फिलहाल में एक प्रोफेसर हैं जिनका नाम है ज्योति गुप्ता। ठीक है, ज्योति गुप्ता की जब बात की जाए तो इनको क्या दिया गया, यह पुरस्कार दिया गया। संयोग से आप कह सकते हो कि ये भारत की रहने वाली हैं, तो भारतीय मूल की रहने वाली ज्योति गुप्ता की जब बात की जाए तो इनको क्या किया गया, यह पुरस्कार दिया गया। संबंधित अगर बात की जाए तो इनका संबंध कहाँ से होता है, तो ये ध्यान रखिएगा, ज्योति गुप्ता की जब बात की जाए तो ज्योति गुप्ता को एक, जब हम बात करते हैं जलवायु परिवर्तन, तो जलवायु परिवर्तन के ऊपर इन्होंने क्या किया है, कार्य किया है। तो जलवायु परिवर्तन के ऊपर कार्य करने के नाते इन्हें क्या किया गया, इसका पुरस्कार दिया गया। हालांकि इसी के साथ ध्यान रखिएगा, अगर इनकी बात की जाए तो इनके अलावा एक और व्यक्ति होती हैं जिनका नाम होता है टीबी कोर्स। तो टीबी कोर्स की जब बात की जाए तो इनको भी पुरस्कृत किया गया और इसी कारण से इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा चौथा, अर्थात दो और तीन की जब बात की जाए तो इन दोनों को पुरस्कृत किया गया। जहां पे ज्योति गुप्ता की जब बात की जाए जो भारत मूल की रहने वाली है, जो जलवायु परिवर्तन के रूप में कार्य करती हैं। और यही पर देखा जाए तो टीबी कोर्स का नाम ध्यान रखिएगा, क्योंकि इनकी जब बात की जाए तो यह इस पुरस्कार श्रेणी में सबसे कम उम्र की, सबसे कम उम्र की पुरस्कार प्राप्त करने वाली व्यक्तियों में यह शामिल हो जाती हैं। बेसिक अगर देखा जाए तो इनके परिप्रेक्ष्य में ध्यान रखिएगा, यह पुरस्कार इन्हें कहाँ दिया गया, तो यह पुरस्कार दिया गया था नीदरलैंड में। नीदरलैंड की जब बात की जाए तो नीदरलैंड में यह पुरस्कार आपका डिस्ट्रीब्यूट किया गया था। खासा अगर देखा जाए तो इस पुरस्कार की जब बात की जाए तो इस पुरस्कार के परिप्रेक्ष्य में जो पैसा दिया जाता है वो दिया जाता है एक दशमलव पाँच मिलियन यूरो। कितना? एक दशमलव पाँच मिलियन यूरो की जब बात की जाए तो यह पैसा यहाँ पर दिया जाता है। खासा अगर देखा जाए तो परिप्रेक्ष्य के रूप में अगर इसकी बात की जाए तो ये हमारे यहाँ पर जब हम बात करते हैं नीदरलैंड, तो नीदरलैंड में कोई भी व्यक्ति अगर कोई शिक्षा से संबंधित, कोई विज्ञान से संबंधित या ऐसे पहलू को लेकर के कार्य करता है तो उसको यह पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है, शिक्षा विज्ञान वगैरह के क्षेत्र में अगर कोई पहलू कोई कार्य करता है, जैसे जलवायु परिवर्तन की बात की जाए तो उसके लिए इन्होंने कार्य किया, तो इसी कारण से इनको क्या किया गया, ये पुरस्कार दिया गया। तो प्रोफेसर ज्योति गुप्ता जो भारतीय मूल की हैं और टीबी कोर्स की जब बात की जाए जो सबसे कम उम्र की होती हैं, इन दोनों को यह स्पोंजा पुरस्कार दिया गया। क्लियर। आगे की जब बात की जाए तो एक नाम आता है, कहा जाता है कि निम्नलिखित में से किस एक व्यक्ति को 2023 में साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया। साहित्य नोबेल पुरस्कार की जब बात की जाए तो इसका नाम प्रमुख रूप से होता है, ये जान फांसे के रूप में जाने जाते हैं, एनी अनेक्सा के रूप में जाने जाते हैं, अब्दुल रज्जाक गुरहाक के रूप में जाने जाते हैं या फिर लुइस ग्लुक के रूप में जाने जाते हैं। कौन से एक ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनका संबंध यहाँ पे आपको देखने मिलता है, किसके रूप में, खास करके जब हम बात करते हैं अपने यहाँ पे साहित्य नोबेल पुरस्कार। अब साहित्य नोबेल की बात की जाए तो आप भी जानते हैं फसरी लगाए लिए थे, क्या नाम था, जान फांसे। जान फांसे की जब बात की जाए तो जान फांसे एक ऐसे मनई थे जो झुट्ठो झुट्ठो कहानी बताते थे, और जब आप कह सकते हो कि झुट्ठो झुट्ठो कहानी बताते थे तो मनई इनके बीच में क्या करते थे, इनके बातें में फंस जाते थे। तो फंसने के संदर्भ में आप कह सकते हो कि साहित्य के परिप्रेक्ष्य में क्या होता है, यहाँ पर जॉन फांसे का नाम देखने को मिल जाता है। ठीक है, फांसे की जब बात की जाए तो इनका नाम देखने मिलता है। खासा अगर इनकी बात की जाए तो इनके लेखन पद्धति की जब बात की जाए तो लेखन पद्धति का संदर्भ ध्यान रखिएगा, ये अपने आप में काफी महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि आप भी जानते हैं जब हम गद्य और पद्य की बात करें, गद्य और पद्य की बात करें तो इस परिप्रेक्ष्य में ये कुछ ऐसी चीजों को क्या करते थे, आप कह सकते हो तो बताते थे, मतलब कुछ ऐसी अनकही चीजों को बताते थे जो मैथोलॉजी नहीं बल्कि अगर हम कहें तो जो चीजें अनप्रेडिक्टेड थी, और उस परिप्रेक्ष्य की जब बात की जाए तो उनका संदर्भ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो इनकी जब बात की जाए तो उनका नाम खासा ध्यान रखिएगा। किसके परिप्रेक्ष्य में जब हम बात करते हैं गद्य पद्य लेखन के अनकही बातों को लेकर के, अनकही बातों को ये ऐसे संदर्भ को स्थापित करते थे। जैसे आप कह सकते हो कि हमारे यहाँ पर मुंशी प्रेमचंद, मुंशी प्रेमचंद के माध्यम से क्या होता था, गांव की मुलिया, रघु कुहार, धुलिया, या अगर बात की जाए तो आपके अलग अलग किरदारों को लेकर के उन्होंने किस तरीके से आ, कह सकते हो कि विभिन्न प्रकार की रचनाएं लिखी हैं, जो कहानियाँ हमारे सामने जीवन चलती है, मतलब ये लगता है कि ये चीज़ें हमारे सामने जीवंत हैं। तो हमारे यहाँ पर जब हम इनकी बात करते हैं फांसे, तो फांसे ने भी कुछ ऐसी कहानियों को हमारे सामने प्रस्तुत किया है जिसका संबंध होता है कि ये लगता है कि बिल्कुल ये रियलिस्टिक है, हालांकि वो होती नहीं है, अनकही आवाज़ ये दे देते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से इनका नाम देखने मिलता है, ठीक है। तो फांसे साहब के साथ ही आज संयोग से आप कह सकते हो कि आपके ग्यारह बज चुके हैं, तो आधारित करते हुए आज के विषय बिंदु को हम यहीं समाप्त करेंगे। पुनः ध्यान रखिएगा, आपसे बार बार कहते हैं कि आठ बजे अगर आप सुबह जुड़ते हैं तो ये सारी रचनाओं का एक आधार आपको वहाँ पर देख मिलता है। करंट अफेयर सेशन में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को हम कवर करने की कोशिश करते हैं और नाम के रूप में ध्यान रखिएगा नौ बजे तो आप भी जानते हैं यूपी जीके वाला सेक्शन ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। क्लास की पीडीएफ ध्यान रखिएगा ये कहाँ पे मिलेगी आपको, तो क्लास की जो पीडीएफ मिलती है वो हमने कई बार बताया है कि क्लास की पीडीएफ आपके टेलीग्राम चैनल पे मिलती है। टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आपको क्लास की पीडीएफ वगैरह मिल जाती है और उस पीडीएफ को प्राप्त करके आप लोग बहुत धन्य हो जाते हैं, क्योंकि आप भी जानते हैं उस पीडीएफ को केवल मोबाइल का स्टोरेज बढ़ाने के लिए आप लोग इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। कभी आपने देखा है पुरानी पीडीएफ का रिवीजन करते हुए खुद को? हमें तो नहीं लगता है कभी आपने पुरानी पीडीएफ को डाउनलोड किया हो और बाद में उसे खोल करके देखा हो। हाँ वो अलग बात है, जब आप डाउनलोड करते हैं तो उस टाइम पे आप ज़रूर देखे होंगे, लेकिन डाउनलोड करने के बाद शायद नहीं, महीने के बाद हो सकता है छटनी जब की जाती हो, आपके सेल्फियाँ खींचने के समय पे स्टोरेज फुल दिखा रहा होता है, तो उस टाइम पे आप कहते हैं कि अच्छा पुरानी फाइल को डिलीट करते हैं, डिलीट करने के संदर्भ में ज़रूर देखे होंगे, लेकिन नए संदर्भ में तो हमें नहीं लगता कि कोई भी व्यक्ति ऐसा होगा जो इस पहलू को देखता हो। बहरहाल यहाँ पर अगर बात की जाए तो इस संदर्भ को ध्यान रखिएगा, आप इसका इस्तेमाल करते हुए क्या कर सकते हैं, इस पहलू को देख सकते हैं। तो यहाँ से टेलीग्राम से क्या हो जाएगा, सारी चीज़ें आपके क्रम में प्राप्त हो जाएंगी, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। क्लियर है यहाँ तक कोई संदेह? चलिए विषय पहलू की जब बात की जाए तो विषय पहलू के लिए आज की क्लास हम यहीं पर विराम देंगे और बाकी आपसे पुनः मुलाकात होगी कल के सेशन में, खास करके नेक्स्ट सेशन में। तो संकल्पनाओं को आधारित करते हुए वहाँ पे आपसे मुलाकात करेंगे, ठीक है। आज के विषय बिंदु को ही समाप्त करते हैं। पुनः कल सुबह आठ बजे मिलने का एक विशेष वादा करते हुए आज के संदर्भ को समाप्त करते हुए thank you, all the best, bye bye, take care. आप सबका हृदय तल से तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आभार कि आप लोग इस सेशन में जुड़े। खासा बिंदु की जब बात की जाए तो अपने क्लास को हम यहीं समाप्त करते हैं, ठीक है। Thank you, all the best, bye bye, take care, good night, शुभ रात्रि, सबक है।